अस्सलाम वालेकुम, 3W Coffee में खुश आमदीद। आज हमारा सब्जेक्ट जो है वो नहायत इंटरेस्टिंग है, ख़ास तौर पे उन लोगों के लिए जो न्यू जनरेशन है और वो जनरेशन जिसने ज़िंदगी भर नौकरियां की और आज फ़ारिग बैठे हुए हैं। आज हम एक साहब Iqbal Akhtar Hussain साहब से गुफ्तगू करेंगे और उनसे पूछेंगे कि उन्होंने अपनी ज़िंदगी का आगाज़ किन किन मुश्किलात में किया और आज जो वो लाखों करोड़ों अरबों रुपए की business को संभाल रहे हैं, ये उस मुकाम तक पहुँचे कैसे। अस्सलाम वालेकुम इकबाल साहब।
वालेकुम अस्सलाम जी, क्या हाल है आपके? ठीक हैं?
अल्हम्दुलिल्लाह ठीक ठाक। सरकार, आज का बड़ा इंटरेस्टिंग प्रोग्राम है जिसमें हम आपके हाल अहवाल पूछेंगे कि आप शुरू कहाँ से किया, अपनी ज़िंदगी का आगाज़ कहाँ से किया। प्लस हम एक और आपसे एक सवाल जो बहुत बड़ा पूछना चाहते हैं कि इकबाल साहब, अगर आज की तारीख 2020 में हम Iqbal Akhtar Hussain को zero पे ला के खड़ा कर लें, for any reason, zero absolutely, कहने सिगरेट के भी पैसे ना हो, तो Iqbal Akhtar Hussain अब कैसे दोबारा से वो ऊंचाइयाँ और वो बुलंदियाँ छू सकेगा जो आज उसने की हैं? हाँ, ये मानते हैं वक्त लगता है। आप बताइए अपनी ज़िंदगी का आपने आगाज़ कहाँ से शुरू किया?
ओहो। अच्छा, मसला ये है कि जब हमने शुरू किया था ना, उस वक़्त तो इतना कुछ था ही नहीं,
अच्छा,
और आज तो आपके सामने पूरा कैनवस रेडी है, तैयार है, रेडी है, यानी आप कुछ भी कर सकते हैं। ना उस वक़्त फ़ोन था, ठीक है, ना उस वक़्त इंटरनेट था, आप अपनी प्रोडक्ट को किसी को दिखा नहीं सकते थे, आपको दिखाने के लिए प्रैक्टिकली जाना पड़ता था।
कंधे पे लाद के।
हाँ, तो यार ये बड़ा मुश्किल सवाल है आपका, लेकिन अ, हमारी जो न्यू जनरेशन है वो अगर सोचे तो यकीन करें इस वक्त जितने चांसेस हैं ना हमारे दौर में नहीं थे।
इकबाल साहब ये बताइए, वो दिन याद कीजिए जो आपने पहले दिन जो पैसा कमाया था वो क्या अमाउंट थी? 100, 200, 500 क्या थी, ये बताएं ताकि हम उस पैमाने से शुरू करें।
अच्छा, मैं आपको बताता हूँ कि मैंने पहले दिन जब business स्टार्ट किया ना, तो वो तकरीबन 2000 या 2200 रुपये से स्टार्ट किया।
अच्छा,
तो मैं बहुत छोटा था,
उम्र क्या थी होगी लगभग?
88 में शायद मैंने स्टार्ट किया और या 86 में।
उम्र क्या थी आपकी, ताकि ये वो जो बच्चे हैं वो देखें कि अगर आप 16-17 साल के थे, 18 साल के थे, क्या थी ये?
यार मैं आठवीं क्लास में पढ़ता था। आठवीं क्लास कंप्लीट की जो ही मैंने, तो मुझे ये पंगा आया कि नहीं ये तो, क्योंकि मेरे वालिद साहब को वो गवर्नमेंट एम्प्लॉई थे और इतनी सैलरी आती थी उनकी और वो सरकारी स्कूलों में पढ़ते थे, तो घर चल जाता था, तो घर लेकिन ठीक चल जाता था।
बस घर चल जाता।
और मैंने ये सोचा कि यार मैं किसी तरीके से ना साथ, इसमें ना मेरी वालदा का बहुत बड़ा हाथ है।
यही मैं पूछना चाह रहा था, आपकी इंस्पिरेशन आई कहाँ से?
मेरी वालदा बहुत बड़ी इंटरप्रेन्योर थी जिसने मुझे सिखाया कैसे। मुझे कहती है कि एक जगह से वो जाके ये बेडशीट वगैरह का कपड़ा लेके आई, तो मुझे बिठा के, मुझसे हर हर बात करती थी, मुझे बिठाया और मुझे, हाँ, मुझे कहती हैं कि ये देखे मैं ये कपड़ा लेके आई हूँ, और वो घर में ही है कोई बीबी, दूर हम जाके लेके आए, तो मैं भी साथ था। पहले वो लेके आई तो मैं साथ नहीं था, दूसरी दफ़ा मुझे साथ लेके गई, मुझे बताया कि ये देखो ये, मैंने कहा मैं भी साथ चलूँगा, तो चला गया मैं। मैंने देखा तो बेडशीटें ये जो इनका कलर ख़राब हो जाता है और
फैक्ट्री रिजेक्ट्स जो होती है।
बी पेयर आप कह सकते हैं उसे, तो वो तोल के देते थे कपड़ा ना,
हाँ अभी। अच्छा अच्छा, वैसे खरीदो तो गज पैमाइश का है।
हाँ गज़ों के हिसाब से था, तो वो तोल के था।
हाँ,
तो मैं नाइन्थ में चला गया था और मैंने कहा जी मुझे आप, मैं ये काम करूँगा। मुझे नहीं पता था, कभी मैं कहीं आउट ऑफ सिटी गया भी नहीं था। तो वालिद साहब आए तो मैंने कहा जी मैंने ये काम करना है। तो उसने कहा, उन्होंने कहा कि पैसे किधर हैं तुम्हारे पास? तो मेरी वालदा ने निकाल के मुझे दो हज़ार या बाईस सौ रुपया दिया कि ये मेरे पास है,
ऐसे कैसे कहना चाहिए कैपिटल था।
कैपिटल था। तो वो मैंने वालिद साहब को कहा कि मुझे आप फैसलाबाद ले चलें, ये फैसलाबाद से मिलता है कपड़ा। उधर से मैंने थोड़ी बहुत इन्फॉर्मेशन ले ली उनसे जिस घर में ये बिकता था।
कि कहाँ से लेके आते हैं।
इस मिल से उन्होंने उठाया है।
और जी जी।
हम्म।
तो हम फैसलाबाद चले गए, वालिद साहब मेरे साथ गए। तो उस वक़्त सुबह सुबह हम निकले तीन एक बजे, अंधेरा था, तीन या चार बजे हम बैठे गाड़ी में फैसलाबाद चले गए।
अंधेरा।
और फैसलाबाद अभी सुबह सुबह का टाइम था, वहाँ जाके नाश्ता किया और मार्केट जब खुली तो हम फिरने लगे मार्केट, तो और किसी से पूछते पछाते हम वहाँ पे पहुँच गए।
जड़ पे।
हाँ, तो वहाँ तोल के कपड़ा मिल रहा था होलसेल में, तो हमने थोड़ा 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 सब जगह से, क्योंकि वो मेरे ख्याल में चालीस रुपए के जी था या पैंतीस रुपए के जी था, तो इस तरह वो सत्तर रुपए में यानी डबल करके वो बेचती थी।
डिज़ाइन के हिसाब से। अच्छा।
हाँ, तो हमने जितने हमारे पास पैसे थे उतना लिया और वापस आ गए। तो घर में ही जो हमारा ड्राइंग रूम था वहाँ से मैंने स्टार्ट कर दिया। अब मैं पढ़ता भी था साथ साथ, और हफ्ते के अंदर अंदर वो कपड़ा बिक गया, यानी वो डबल हो गए।
कितने का? यानी चार साढ़े चार हज़ार आ गए।
हाँ, वालिद साहब फिर आ गए, वो मेरे पास पैसे जमा हो चुके थे, तो फिर चले गए। तो इस तरह वो करते कुछ चार एक हफ्ते में वो कोई बीस एक हज़ार रुपया बन गया। मेरे वालिद साहब ने कहा
यानी महीने में आप ये कहना चाह रहे हैं दो हज़ार से बीस हज़ार तक ले गए आप कैपिटल को अपने।
जी जी जी, फिर कुछ लिया भी इधर उधर से जो आते थे लेने के लिए, तो वो भी दे जाती थी कि मेरे लिए अच्छा सा कपड़ा लेके आना।
हाँ। अच्छा।
क्योंकि वो सस्ता होता था, उतने में एक बेडशीट नहीं जितने में चार बेडशीटें बन जाती थी।
हम्म।
फिर ऐसा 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 ये सिलसिला चलता रहा। छः महीने में मैंने पढ़ाई छोड़ दी उस वक़्त,
अच्छा।
नहीं गया, एडमिशन करवा के फिर मैं गया ही नहीं स्कूल। मैंने कोई छः एक महीने ये वाला काम किया।
हम्म।
छः महीने में मेरे पास इतना पैसा हो गया था अंकल, हर हफ्ते मेरा जाना होता था। जुमे वाले दिन उस वक़्त छुट्टी होती थी।
हम्म। ज़ियाउल का ज़माना।
जी, जुमे को छुट्टी होती थी और हम, मेरे वालिद साहब साथ जाते थे मेरे, वो जुमेरात को आ जाते थे और जुमे वाले दिन हमने जाना होता था। और ये काम सिलसिला जो छः महीने तक चलता रहा। छः महीने मेरे पास इतने को पैसे हो गए कि फिर वो गाड़ी भर के आती थी कपड़े की।
सुजुकी।
हाँ, फिर मेरे जहन में आइडिया आया कि वाइट कपड़े के ऊपर ना मैं ये
कॉल।
जो एम्ब्रॉयडरी होती थी ना, तो वो पहले होती थी एक एक पीस के ऊपर ना। अच्छा, किसी ने दिया, किसी ने बना दिया, होलसेल का ट्रेंड नहीं था। तो मैंने वही वाला कपड़ा वहाँ से फैसलाबाद जाना आना हो गया, मुझे कपड़े अच्छे मिल जाते थे, मुख्तलिफ मिलों में जाता था। तो वहाँ से उठाना और उठा के जनाब वो ला के मैंने उसके ऊपर ना कढ़ाइयाँ शुरू करवा दी। अच्छी अच्छी जो बीबियाँ गाँव की जो बहुत अच्छा काम करती होती थी ना, वो मुझे ला ला के दिखाएं, ये मैंने अपने भाई के लिए बनाया, ये मैंने अपने खामद के लिए बनाया। तो मैंने वो वाला काम, औरतों की कढ़ाई भी और जेंट्स की भी, तो उसके मैंने थोड़े से पीस काट के दिए और उसके ना सैंपल बनाए। ये साल के अंदर अंदर की बात मैं कर रहा हूँ, मैं बच्चा था बिल्कुल। तो वालिद साहब आए तो मैंने कहा जी मुझे आप लाहौर मार्केट जाना है अब। तो मुझे कहते हैं यार अच्छा लाहौर तो फिर आपको मेरे साथ मंडे को जाना पड़ेगा और सैटरडे को जाना पड़ेगा सुबह सुबह आप। तो मैंने कहा मैं आपके साथ ही रहूँगा, दो चार दिन उधर ही रहूँगा, तो हम ना मार्केट कर लेंगे, ये मैंने सैंपल बनाए हैं।
ठीक है।
तो यहाँ आए आज़म मार्केट, आज़म मार्केट में आके मैंने लोगों को दिखाए और आप यकीन करेंगे ये जो चादरों वाले थे ना, जो शालें बनाते थे, उनको मैंने ये आइडिया दिया कि ये देखें ये हम बनाते हैं। उन्होंने कहा कितने बना लोगे ये?
अच्छा,
तो मैंने कहा बना लेंगे, इतनी औरतें हैं सिखा लेंगे। उन्होंने कहा नहीं ये हो नहीं सकता, आप इतना प्रोडक्शन ले आओ। तो मैंने कहा प्रोडक्शन मैं ले आऊँगा।
यानी चैलेंज फेंका उन्होंने।
हाँ, तो उसने एक बंदे ने मुझे, आज भी वो याद है, उसने मुझे हंड्रेड पीस दिए कि ये आप बना के अगर आठ दस दिन में ले आए। मैंने कहा नहीं महीना तो लगेगा।
शुरू शुरू का काम था
हाँ शुरू शुरू का काम था। तो मैंने कहा लेकिन बाद में ये रूटीन में आ जाएगा। तो उसने कहा कि दस दस पीस के ना दस डिज़ाइन डिफरेंट तुम बनाओ, कपड़ा वो देने लगे।
ताकि वैरायटी आ जाए।
तो मैं वो लेके आ गया, उसकी छपाई की, जो भी डिज़ाइन थे वो छपाई मैंने खुद की, वो बटर पेपर के ऊपर वो सुराख करके पंद्रह बीस दिन में मैंने तैयार कर लिया। महीने का टाइम था। डिफरेंट औरतों को दे के धागा लेके आए उस तरह की एम्ब्रॉयडरी का, और बड़े आइडिया उस उन दिनों में आ रहे थे कि अच्छा ऐसे नहीं, लोगों के जो घरों में बनाती हैं उसको देख देख। इसमें मेरी वालदा ने मेरी बड़ी हेल्प की, क्योंकि वो खुद जानती थी सिलाई कढ़ाई और सारा कुछ जानती थी।
वाकिफ थी।
हाँ, वही आइडिया देती थी कि बेटा ये करो, ये बहुत आगे जाएगा। अच्छा, मैंने वो उठाया और ले गया वहाँ, और आप यकीन करेंगे कि उसने वो दिया डाई के लिए, और क्योंकि वो गंदे हो जाते थे बनाते बनाते, तो वो पहले धुलता था फिर वो डाई होता था। तो अगले वीक में उसने मुझे बुलाया कि दोबारा आओ, आज कपड़ा नहीं है।
तो मैं इसका रिज़ल्ट भी चेक कर लूँ कस्टमर को दिखा के। तो अगले वीक में मैं चला गया और अभी वो आया नहीं था। जो ही वो आया मेरे बैठे ही लेके आ गया वो जो धोबी था डाई वाला। तो बैठे बैठे हर बंदे की तरफ से ऑर्डर मिलना शुरू हो गया।
अच्छा।
वो दिखाता था, कस्टमर आते थे, छोटी सी दुकान थी उसकी, कस्टमर आते थे तो वो कहता था नहीं माल तो नहीं है लेकिन आपको मैं पंद्रह दिन में ये दे दूँ, ये नई चीज़ आई है। तो वो दस एक डिज़ाइन थे, तो उसको ऑर्डर मिल गया मेरे बैठे बैठे कोई पाँच छः सौ पीस का ऑर्डर और पैसे उसके पास आ गए।
<laughs> तो तुम्हारी भी
तो वो बड़ा खुश, और मुझे वो कहे कि यार इतना बना लोगे आप, मैं और ऑर्डर पकड़ लूँ? तो मैंने कहा पकड़ें आप, कोई मसला नहीं, कर लेंगे अरेंज। तो लो जनाब, उसने
डर लगा था इसमें, ये जब ये प्रोसेस चल रहा था इसमें डर लगता है?
नहीं नहीं, खुशी मिलती है, डर किस चीज़ का।
ओके ओके
तो उसने मुझे कोई पचास एक हज़ार रुपया दिया कैश एडवांस में, साथ में उसका हंड्रेड पीसों के उसने पैसे बना के दिए। और आप यकीन करेंगे कि मुझे जितने का मुझे पड़ता था ना, अगर सौ रुपये का पड़ता था ना, तो मैंने उसे डेढ़ सौ रुपये का, ढाई सौ रुपये का, यानी डेढ़ सौ रुपया मेरी बचत थी
अच्छा, पर पीस,
पर पीस, तो यानी डेढ़ गुना बचत थी।
डेढ़ गुना। हाँ,
तो उसका भी बिक रहा था, कोई मसला नहीं था। और मैंने कैलकुलेशन की, मैंने कहा अच्छा अगर कम भी बनेगा तो मेरे जो कपड़े वाला वो जो उधर जाना ख़रीद के लाना, तो ये काम अच्छा है।
वो भी कमा रहा।
लो जी, मैंने ऐसा ऐसा ये उन्हीं दिनों में कन्वर्ट किया। साथ में वो कपड़ा भी चल रहा था बेचने वाला, लेकिन अपने ही ड्राइंग रूम के अंदर, लेडीज़ फॉर लेडीज़ टाइप का।
अच्छा ठीक है। हाँ,
तो अंकल आप यकीन करेंगे तीन साल के अंदर अंदर मेरे पास गाड़ी थी, मेरे पास
अपना
इतना बड़ा घर था जो मैंने खुद बनाया, बच्चा था अभी मैं,
अब इधर एक सेकंड के लिए रुको और मैं मुझे इस सवाल का जवाब दे दो ताकि मैं ये बात लोगों तक पहुंचा दूं कि भाईजान आप 18 या 20 या जो भी उम्र है आपकी, उस वक्त तक आप एक गाड़ी के
नहीं पंद्रह साल आप लगा लें, पंद्रह सोलह साल।
नहीं सर, मैं पूछ यूँ रहा हूँ कि उनको ये कह सकता हूँ कि 15 साल छोड़ो, 18 साल ले लो, अपनी गाड़ी आ जाएगी, बड़ा नहीं दरमियाना मकान आ सकता है। मैं ये तुम्हारे मुंह से निकलवाना चाह रहा हूँ।
बिल्कुल, अब तो बड़े चांस हैं। अब तो मैं बच्चों को देखता हूँ तो मैं कहता हूँ यार ये क्या कर रहे हैं। मेरे वालिद साहब ने मुझे एक बात की थी कि बेटा जॉब ना करना,
यानी जो आपको लात मारे।
उसने, उन्होंने कहा कि जॉब ना करना, मैंने ना अपनी ज़िंदगी इस जॉब के अंदर ख़त्म कर दी और अगर आप आगे बढ़ना चाहते हो तो जॉब ना। मेरी वालदा कहती थी कि जॉब नहीं करनी, और मैंने एक दिन नौकरी, एक दिन भी नौकरी नहीं की।
तो मकसद कहने का ये है कि अगर एक हम्म तो फिर गुलाम हो जाता, फिर हमेशा के लिए गुलाम हो जाता।
अगर चला जाता, हाँ, फिर मैं हमेशा के लिए, हाँ
यही होता है गालिबन कि इंसान जो है वो अपना आ, एक गलती करता है, उसको सेफ समझता है कि इसको मैं महफूज हूँ और हमेशा हमेशा के लिए वहीं का हो जाता है। लेकिन अगर रिस्क लेगा नुकसान भी हो सकते हैं।
हो सकता है नुकसान, रिस्क तो आपका। देखें, मेरा पूरा ज़िला कसूर हर घर में काम होता था फिर,
अच्छा।
और हर जगह जो औरतें थीं वो डीलर बन गईं, वो मुझसे डायरेक्ट लेके जाती थी।
अच्छा।
एक गांव की एक मैंने देखी कि ये करवा लेगी काम, उसे कमीशन मिलता था कि एक पीस के ऊपर तुम्हें इतने पैसे और आगे तुमने इतने देने हैं बनवाने के लिए।
ठीक है,
और फिर लड़के आ गए मेरे पास, उनसे छपाई करवानी, हज़ार हज़ार पीस रोज़ का आ रहा होता था और जा रहा होता था। और आज़म मार्केट क्या लोग एडवांस पैसे लेके बैठे होते थे कि इकबाल इसका काम बंद कर दो और मेरा शुरू कर दो।
वहाँ आपस में शुरू हो गई उनकी।
आपस में कंपटीशन आ गया, मेरे अलावा कोई बंदा नहीं था। फिर आए, बहुत सारे आए, बहुत सारों ने,
एक सेकंड के लिए एक जवाब दें कि आपने ज़िला कसूर या बाकी जगहों में तो ये काम तो करवा रहे थे, आपकी मार्केटिंग आउटलेट क्या थी? आज़म मार्केट।
कुछ भी नहीं था। मैं तो जाता था, जिनकी दुकानें थीं उनको देता था।
अच्छा।
फिर एक टाइम ये आ गया कि मुझे उनसे कपड़ा लाने की ज़रूरत नहीं थी क्योंकि मेरे पास इतना पैसा आ चुका था। फिर मैं अपना ही कपड़ा डायरेक्ट ख़रीदता था फैसलाबाद से और अपना ही बनाता था, और वो आते थे और वो बनी बनाई उठा के ले जाते थे।
और बनी बनाई चीज़
और बल्कि एडवांस पैसे होते थे मेरे पास हमेशा। लोग लोग आके दे दे, दे जाते थे कि ये आप आप किसी को ना देना, बस जो भी बन रहा है आप हमें देते जाएं।
मोनोपोली क्रिएट करते थे। अच्छी बात है यार, दिस इज़ वेरी गुड।
हाँ।
अच्छा, अब एक सवाल ये है कि ये आपने तीन साल तक किया
अच्छा, ज़िंदगी में आगे बढ़ने के लिए आपको ज़ीरो ज़रूर होना पड़ता है। अगर आप ज़ीरो नहीं होंगे ना, आगे बढ़ते चले जाएंगे ना, तो आप कभी कामयाब नहीं हो, आखिर में आके ज़ीरो होंगे।
तो फिर आखिर में आगे ज़ीरो होंगे।
तो हुआ ये कि मुझे बड़ा जुनून था कि मैं बाहर जाऊं और मैं बाहर जाके ये वाली चीज़ें जो Pakistan की एम्ब्रॉयडरी एक्सपोर्ट करूं।
एक्सपोर्ट करूं।
लेकिन मुझे इतना पता नहीं था कि कैसे क्या करूँगा, कैसे करूँगा।
तो मैं यहाँ से मलेशिया और इधर उधर जाने के चक्करों में पैसा था तो मैंने माल तैयार किया और एक एग्ज़िबिशन, जद्दा एग्ज़िबिशन होती थी तो वो बुक कर ली। मुझे नहीं पता था कि वहाँ बिकना क्या है,
बस ब्लाइंड चाल चली,
बस मैं ब्लाइंड, और जितना पैसा मेरे पास था ना मैंने वो सारा लगाया और यहाँ से बंद किया, क्योंकि और लोग शुरू हो गए थे। तीन सालों में मैंने इतना पैसा कमा लिया था कि बहुत सारी वही बीबियां जो मेरा काम करती थी वो मार्केट तक पहुंच गई ऐसा ऐसा। तो वो फिर मैं, मेरी आदत है कि जो कोई दूसरा काम शुरू कर देता है मैं फिर उसको, मेरा दिमाग उससे ना वो हट जाता है।
बंद कर देता हूँ।
मैं कहता हूँ अब लोग करें।
तो ये ये एक सवाल बड़ा इंटरेस्टिंग है कि जब भी कोई भी आदमी जो भी ये प्रोग्राम देख रहा है, जो भी प्रोडक्ट बनाता है या लेकर आता है या उसको प्रमोट करता है, तो क्या उसको ये समझना चाहिए कि इसकी एक एक्सपायरी डेट है कि इतने अरसे बाद और भी आ जाएंगे और वो पीछे रह जाएगा?
हाँ, आपको अपने जो अंडे हैं वो एक थाली में नहीं रखने, अंडे कभी भी आपके टूट सकते हैं, ठीक है, क्योंकि कंपटीशन का दौर है, लोग देखते हैं आप कोई भी काम कर रहे हैं, सिवाय मार्केटिंग के अलावा।
अच्छा। हम्म। अच्छा।
अगर आप मार्केटिंग या ट्रेडिंग का काम करते हैं ना, मेरा एक आर्टिकल है फेसबुक पे, मैंने वो लाखों के हिसाब से शेयर हुआ और बड़ा रिस्पॉन्स मिला, यंग जनरेशन ने उसको फॉलो भी किया बहुत सारे लोगों ने। तो मैं ये कहता हूँ कि अगर आपने काम करना है ना तो आप हिम्मत करें, पहले नंबर पे तो अपनी जॉब को खैरबाद कहें, और चाहे आप दस हज़ार रुपये की चीज़ ख़रीदें, उसके सैंपल ख़रीदें और मार्केट में जाके सेल करना शुरू कर दें, निकलें, दिखाएं लोगों को। तो सबसे आसान काम और अच्छा काम तो ये है कि आप अगर तीस हज़ार या चालीस पचास हज़ार लाख रुपया भी कमा रहे हैं ना, तो मेरी आपको गारंटी है जिस दिन आपने ये कर दिया कि एकदम आप आ, आप सोचोगे मेरा घर कैसे चलेगा मेरा, जिस दिन आपने ये कर लिया उस दिन आप आगे बढ़ना शुरू हो जाएंगे। हाँ, दो महीने चार महीने आपको तकलीफ़ होगी, लेकिन
मुश्किलात आती हैं। अच्छा, एक बात सवाल ये है कि एक आदमी पचास हज़ार रुपये महीना अगर कमा रहा है, रिस्क लेते हुए डर रहा है, लेकिन आपके कहने पे वो रिस्क लेता है और राइट प्रोडक्ट पे लेता है, तो आप क्या समझते हैं कि मेहनत और थोड़े वक्फे के बाद उसकी टेक होम वो जो पचास थी वो कहाँ तक जा सकती है? अंदाज़न लाख हो सकती है, सवा लाख हो सकती है?
देखें, ये तो उसके ऊपर डिपेंड करता है।
हाँ, डिपेंड करता है बिल्कुल।
सबसे पहले तो उसे अपने किचन को देखना है कि जो उसका रुक जाएगा एकदम, ठीक है, उसे कैसे चालू करना है उसने।
अच्छा। हम्म। इतना रिजर्व में रखे,
इतना रिजर्व में रखे और फ़ौरन से पहले एक रिस्क तो लेना पड़ेगा आपको। आप अगर आपने ज़िंदगी में आगे बढ़ना है तो आ, इसके बगैर तो नहीं है कि आपके घर में तो आके कोई नहीं देगा ना आपको।
दरिया में छलांग लगानी है,
मैं तो ये कहता हूँ कि उर्दू बाज़ार चला जाए, ज़्यादा दूर ना जाए। अगर उसके पास कोई चांस नहीं बन रहा तो उर्दू बाज़ार चला जाए, वहाँ बहुत सारी प्रोडक्ट हैं, वहाँ से कापियाँ ही ख़रीद ले, रजिस्टर ही ख़रीद ले, कुछ कर ले, पेन ख़रीद ले, और अपने जो आपके एरिए में दुकानें हैं वहाँ जाके एक एक दो दो पीस रख दे और उसे कहे कि यार जब बिक जाएंगे पैसे दे देना, और ये सिलसिला फिर उसका चल जाएगा।
इलाका है।
देखें, आपको अगर मार्केटिंग ही करनी है, आप किसी के लिए भी तो कर रहे हैं ना काम, तो आप जाओ यार, अगर आपके पास पैसे नहीं है तो मैंने एक पिछले दिनों एक आर्टिकल लिखा था, तो मैंने कहा यार आप, आपका ही सवाल कि वो कहता है जी उसके पास तो कुछ भी नहीं है, तो मैंने कहा यार उसके पास एक कुल्हाड़ी है, तो वो लोग हंसने लगे।
हम्म, बिल्कुल सही है।
तो मैंने कहा कुल्हाड़ी उठाए, ठीक है, और बाहर जंगल में निकल जाए, और जो आपके किक्कर है, ऐसी चीज़ें हैं जो नीचे नीचे शाखें हैं, कि दरख्त तो काटना वैसे अच्छी बात नहीं है, लेकिन नीचे नीचे की वो छांग सकता है ना उसको, जो ज़रूरत नहीं है दरख्त, तो उसकी मसवाकें बनाए और थाउजेंड एक मसवाक एक दिन लगा के बना ले, दूसरे दिन बैठ के यार लोगों को दांतों की प्रॉब्लमें हो रही हैं तो दस रुपये बीस रुपए की बेचना शुरू कर दे, ऐसा ऐसा पैसे बना ले।
मिसवाक बना ले
और दूसरी बात, अगर दूर दूर नहीं जाना, अगर देखें काम कोई भी छोटा नहीं है, सब्जी मंडी चला जाए यार, वहाँ से फ्रूट ले और खड़ा हो जाए जहाँ पे लोग खड़े हुए, तो कर सकता है, ऐसी बात नहीं है।
बाजार में आ जाए। तो मकसद कहने का आपका ये है कि जनाब दूसरे की नौकरी नहीं करो, अपनी नौकरी करो।
अपनी नौकरी करो, आप शाल में चले जाओ यार, चाइना से इतनी चीज़ें आती हैं, आप दो चार चीज़ें ऐसी चूज़ करो जो नई आ रही हैं, उसको जाके वो सेल कर लो लोगों।
इकबाल साहब थैंक यू वेरी मच। ये याद रखिएगा, ये आज हमारा पहला,
अभी मैंने आपको अगले अगले वाले जो हमारा एपिसोड होगा ना, उसमें मैं आपको बताऊंगा कि ज़ीरो से फिर आपने कैसे स्टार्ट लेना है।
बिल्कुल थैंक यू वेरी मच जनाब। अपना ये हमारा आज का एपिसोड इख्तिताम पे पहुंचा है। आप हमारे दूसरे एपिसोड का इंतज़ार कीजिएगा एंड बतदरीज हम ये दो तीन एपिसोड करके इंशाल्लाह आपको भी और आपके ख़ानदान को भी इस काबिल करेंगे कि आप भी सुरखरू होके अपनी ज़िंदगी गुजार सकें। शुक्रिया बहुत बहुत।
थैंक यू जी, बहुत शुक्रिया आपका।
startup और सक्सेस स्टोरीज़ के सिलसिले का एपिसोड नंबर टू, जिसमें हम Iqbal Akhtar Hussain साहब से जो हमने पहले एपिसोड में गुफ्तगू की थी उसको कंटिन्यू करते हुए हम सेकंड एपिसोड कर रहे हैं। इकबाल साहब, आपको नुकसान हुआ ज़िंदगी में? zero पे आए आप?
तीन दफ़ा।
तीन दफ़ा? बिल्कुल फ्लैट?
बिल्कुल फ्लैट।
फिर कैसे उठे आप?
देखें, आपकी कामयाबी के लिए ना zero होना बहुत ज़रूरी है,
<laughs> अच्छा, हम्म,
ये हकीकत है, वरना आप फिर एंड में जाके फिर गिरेंगे नीचे।
बहुत बुरे गिरेंगे।
और मैं तो सीख रहा था, आज भी सीख रहा हूँ। तो जब आप एक दफ़ा कामयाब हो जाते हैं ना, तो आपके सामने फिर zero कोई भी मायना नहीं होता।
यानी आपके अंदर इतना हौसला होता है कि मैं दोबारा से शुरू कर लूँगा।
हाँ, और मैं तो हमेशा जब भी हुआ हूँ ना, मैं हंस रहा होता हूँ।
डिसहार्टनिंग नहीं होता? नहीं, दिल टूटता नहीं है कि यार इतनी मेहनत के बाद भी
नहीं, बिल्कुल नहीं। वो उनका टूटना टूटता है जो वालदैन की, दादे की प्रॉपर्टी बेच के और सब कुछ करके, जिसने कुछ लिया ही नहीं है, जिसने किया खुद, ठीक है, हाँ, और आया अगर तो वो चला गया तो कौन सी बड़ी बात है, इतना सोचना नहीं चाहिए।
जोरे बाजू। एक दिन आपने मुझसे कहा था कि इस सारी सिनेरियो के पीछे लोगों का साथ बड़ा ज़रूरी होता है, चाहे वो फैमिली मेंबर्स हों,
हाँ, मैं आपको, मैं आपको सबसे पहले ये बता दूं कि जब मैं फर्स्ट टाइम zero हुआ ना, आपने zero की बात की है, वो तो बाद में मैं आपको बताता हूँ जो आप सोच रहे हैं कि साथ आपकी लोग जो आपके साथ बिलीवर जो होते हैं।
सपोर्टिंग एक्टर, हाँ बिलीव।
तो जब मैं पहली दफ़ा zero हुआ तो मैं चलता हुआ काम था मेरा, जिसमें कोई रुकावट नहीं थी, बड़े पैसे आ रहे थे और यंग लड़का था, और वो होता है ना एक बंदे को अपने ऊपर इतना यकीन, तो मैंने कहा मैं बाहर करता हूँ एग्जीबिशन। हालांकि मुझे, मैंने मैट्रिक कर लिया था, ठीक है, एफए के लिए मैंने एग्ज़ाम की तैयारी कर रहा था, तो और प्राइवेट किया, साथ में पढ़ाई जारी रखी, बीए तक किया।
हम्म, हम्म।
तो ये नहीं है कि आप पढ़ाई भी छोड़ दो, अगर आप में वो है जज्बा आगे बढ़ने का तो अपनी पढ़ाई भी जारी रखो। और
वो आप एग्जीबिशन की बात कर रहे थे कि क्या क्या हुआ एग्जीबिशन में?
तो मैंने यहाँ से जद्दा एग्जीबिशन बुक कर ली। आप यकीन करेंगे कि मुझे पता नहीं था, ना अरबी आती थी ना इतनी कोई इंग्लिश आती थी। तो मैं चला गया यहाँ से जद्दा एग्जीबिशन।
अच्छा, सुना सुना है कि पहली ज़िंदगी में पहली मरतबा कराची भी गए थे।
हाँ, उसी वक्त गया था।
कराची देखा नहीं था।
हाँ, तो उससे पहले एक एपिसोड हुआ कराची। जब मैं गया तो मैंने ये सोचा कि यार कराची माल लेके चला गया, जो टेक्सटाइल प्लाजा है आपका कराची में, वहाँ से आज़म मार्केट में लोग माल लेने आते थे।
कराची मशहूर। अच्छा।
तो मैंने वहाँ जाके मार्केटिंग की अपने सारे सब, तो उन्होंने मुझे ऑर्डर दिए। उन मैंने यहाँ अनारकली में अपना होलसेल का पूरा सेटअप बना लिया।
अच्छा।
तो फिर वो जिनको मैं जैसे सप्लाई देता था, जब ये औरतें शुरू हुई ना, सारी मार्केट में पहुंच गई, पूरा ज़िला कसूर और पूरे हर ज़िला शुरू हो गया, क्योंकि वो कमर्शियल शुरू हो गया, हैंड एम्ब्रॉयडरी कमर्शियली शुरू हो गई Pakistan में। तो वो इतनी शुरू हो गई कि हर बंदा शुरू हो गया।
तो एक तरह से वो अच्छा नहीं था कि आपने इतनी मौका प्रोवाइड किया लोगों को कि वो हाँ, आप अगले स्टेप पे आ गए।
हाँ, वो अच्छा था। मैं अगले स्टेप पे चला गया। मैं अगले स्टेप पे इस, इस तरह चला गया कि अब जिनको मैं जैसे सप्लाई देता था, मैं वहाँ पे अपना होलसेल का मैंने डाला और मैं बैठ गया।
अच्छा, यानी पहले आप लोगों को सप्लाई करते थे, अब आप खुद अपनी वहाँ पे दुकान के मालिक बन के बैठ गए।
जी, अपना डाइंग का सिस्टम, अपना सारा सिस्टम लाहौर में मैंने यूनिट लगाया। वो सिर्फ कपड़ा हमारा वाइट आता था तो और बड़े हाई पैमाने पे, जिससे मुझे पूरे Pakistan में हर बाज़ार से मेरे पास कस्टमर आते थे, जो होलसेल में सौ पीस, दो सौ पीस, पचास पीस के बिल करते थे और बड़ी सेल थी। तो उन्हीं दिनों मैंने एग्जीबिशन की, ये जद्दे की,
जद्दा की।
तो वहाँ चला गया और मैं वहाँ पे लेके क्या चला गया, क्योंकि देखा नहीं था, पहली दफ़ा जा रहा था। तो वहाँ पे मैं यही पाकिस्तानी ड्रेस और यही चीज़ें जो यहाँ चल रही थी वो उठाई और वहाँ ले गया, पूरा कंटेनर। और जितनी मेरे पास रास थी, बल्कि उससे भी ज़्यादा मैंने मार्केट से भी पैसा उठाया और वो सारा मैंने एक शिपमेंट बनाई और वो जद्दा एग्जीबिशन थी तो वहाँ चला गया। अब एग्जीबिशन में तो मेरी सेल क्या होनी थी, वो तो लोग आते थे, देखते थे, चले जाते थे, आते थे, देखते थे। वहाँ तो सारा होलसेल का और वो ऑर्डर की वो बुकिंग होती थी। वो माल मेरे पास वहाँ बच गया।
अच्छा।
तो खैर कैसे जैसे करके मैंने वो माल मुख्तलिफ़ दुकानदारों को दिया, जो पाकिस्तानी वहाँ छोटी छोटी दुकानें थीं। उस वक़्त कोई इतना कोई अच्छी दुकानें नहीं थी, अब तो बहुत हैं। तो उनको दिया कि सेल बेस पे, और वापस आया तो कर्ज़ा चढ़ा हुआ था।
यानी तैरने गए थे डूब गए।
डूब गए।
<laughs>
उसके साथ मैंने आगे कुवैत की एग्जीबिशन बुक कर ली।
चलो मुबारक हो। पहले में फेल हुए तो अच्छा।
वहाँ चूंकि एक लाइन मिल गई, पहले में फेल और दूसरी फिर बुक करके आ गया।
अच्छा।
और हुआ ये कि उतनी देर तक 96 या 98 की बात है ये, तो इतना कोई पैसा था पीछे कि चल रहा था काम, यहाँ की दुकान चल रही थी होलसेल की, तो फिर माल तैयार किया और फिर किया अरबी ड्रेसेस और ऐसे जो उधर चाहिए थे, जो मैंने देखे थे।
जो वहां पे कंपनी।
तो जद्दा में तो नाकाम हुए, लेकिन इत्फाक ऐसा था कि वो जो छः महीने या एक साल था हमारे ऊपर, वो इतना कोई वो था भयानक कह सकते हैं आप, business का ऐसा साल मेरे ऊपर था कि मैंने माल तो अच्छा बना लिया, लेकिन अक़वाम मुत्तहिदा ने अपने इंस्पेक्टर निकाले तो वहाँ पे एकदम फिर जंग की सिचुएशन हो गई। और वो एग्जीबिशन मेरा माल जा चुका था और मेरे दो वीज़े हमने अप्लाई किए थे, एक वीज़ा तो मिल गया कि आके अपना माल संभाल ले, और मेरा नहीं मिला।
अच्छा अच्छा। आपका नहीं मिला।
अब वो माल सारा रुल गया, वो वापस आया, कुछ छः महीने लगे उसको वहाँ से, और माल कुछ चोरी हो गया, कुछ बड़ा नुकसान हुआ और ज़ीरो हो गया, बिल्कुल ज़ीरो। दुकान भी बंद करना पड़ गई क्योंकि रास ही नहीं थी, सारे पैसे लग चुके थे इन दो एग्जीबिशनों में।
हम्म, हम्म।
फिर जनाब अपनी दुकान थी रीगा में, तो ऑफिस टाइप का था, छोटी सी दुकान थी दस बाई दस की। तो वहाँ से काम समेटा, बंद कर दिया काम, और लोग वहाँ बोर्ड लगा के आगे कि जिसको कोई भी लेना देना है वो वहाँ पे आ जाए, हम लोग शिफ्ट हो रहे हैं। दो कुर्सियाँ रखी, एक टेबल रखा और फिर बैठ गए।
अब क्या कर रहे थे?
अब कुछ नहीं कर रहे थे, सिर्फ आके ऑफिस में बैठते थे और जो पुराने मामलात थे उनको निपटाते थे। वो जो माल आया हुआ था उसको कहीं ना कहीं खपा के उनको जो कर्जा चढ़ चुका था उनको दे रहे थे।
खपाते थे आहिस्ता आहिस्ता करके।
ठीक है, तो ये इस बात में छः महीने तकरीबन मुझे लग गए। लेकिन हुआ क्या, हुआ ये कि मैं, मैंने ये सोचा कि यार ये Pakistan की जो प्रोडक्ट है ना, उसको हम पूरी, क्योंकि एग्जीबिशनों वालों के साथ मेरा लिंक हो गया था, कि चला गया, लॉस तो हो गया, लेकिन मुझे एक लाइन मिल गई कि मैं एग्जीबिशन करवाऊंगा,
हम्म। अच्छा।
अपनी ऑर्गेनाइज करूंगा।
अच्छा।
तो मैंने हैंडीक्राफ्ट की सऊदीया में एग्जीबिशन करवाई, जिससे मुझे अच्छा खासा यहाँ की हैंडीक्राफ्ट की पार्टियाँ जो थीं, एक वहाँ पे हमने हाल एग्जीबिशन सेंटर में बुक किया और उसको हमने निकाला, वही वाला प्रोसीजर जैसे लोग करते, ऑर्गेनाइज़र बन गया दूसरे लफ्ज़ों में।
अच्छा।
लेकिन ये एक एग्जीबिशन के बाद कोई इतने बचत नहीं हुई, हम गए, हज किया, अल्लाह ताला ने किया और दोबारा मैं फिर माल वो जो बचा हुआ था, जो कुवैत से वापस आया था, आधा को माल आया, बाकी तो इधर चोरी हो गया, तीन महीने इन्होंने रोक लिया, कस्टम का आपका डिपार्टमेंट जो आपको पता है कैसा है। वही माल मैं दोबारा जद्दे लेके गया और वो हाथों हाथ बिका। मैंने उस साल हज किया, वहाँ मैं तीन महीने रहा। पीछे से फिर मेरे भाई ने, बाकर ने और शिपमेंटें तैयार करवाई, वो भेजी। यानी इतनी डिमांड थी। पहली दफ़ा मैं नाकाम हुआ, लेकिन दूसरी दफ़ा मैं इतना कामयाब हुआ कि मुझे आके कहते थे कि एडवांस, क्योंकि जो मैं माल दे के आया था वो भी उनका बिक चुका था, जो पिछली दफ़ा सेल बेस पे दे के आया था, वो भी मुझे रिकवरी आई।
हम्म। हम्म।
और फिर ये वाला कुवैत वाला भी माल बिक गया और मेरी वापस फैक्ट्रियां लग गईं।
तो या, यानी कि ये समझा जाए कि एक लर्निंग कर्व होता है, यानी जो सीखने का एक कर्व होता है, वहीं रह जाते।
और जी अगर आप हिम्मत हार गए तो फिर वो देखें ना, मैं मैं जब गुलबर्ग शिफ्ट हुआ तो मेरे पास कुछ नहीं था, एक टेबल थी, एक चेयर थी और एक सोफ़ा था उस ऑफिस में, कोई कुछ नहीं था। गोदाम में कपड़ा वो बचा हुआ पड़ा था, बेच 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 के छः महीने अपना चला रहे थे, निज़ाम चला रहे थे। गाड़ियां बिक गई, घर बिक गए इस झटके में, ज़ीरो रेंट पे चले गए।
अच्छा।
गांव वाला भी बिक गया, यहाँ वाला भी बिक गया, ज़ीरो हो गए, रेंट पे चले गए। तीन चार गाड़ियां थी वो बिक गईं इस पूरे झटके में, लेकिन
सिखा गई
सिखा गई और इतना कुछ सिखा गई कि दूसरी मर्तबा, हाँ, और वही काम किया।
कि दूसरी मर्तबा नहीं लगने दिया झटका।
फिर फिर जद्दा गया।
तो तो तीन मर्तबा तुम कह रहे थे कि तुमने ये लॉसेज उठाए, दूसरा कौन सा लॉस मारा, कहाँ पे zero पे आउट हुए?
हाँ, आगे बताता हूँ ना, ये ये तो हो गया।
हम्म।
और वापस आए तो रीगा में हम बैठे थे, गुलबर्ग में जहाँ हम आए थे, तो जद्दा से सारा नुकसान वगैरह पूरा हो गया, अल्लाह ताला ने कर दिया। उसी साल उसी साल उसने हज करवाया, बड़े रंग लगाए, घर बन गया, गाड़ियाँ आ गईं।
बराबरी पे आगे खड़े हो गए।
और वापस जब मैं आया तो उतनी देर तक बाकर फैक्ट्री लगा चुका था प्रिंटिंग की, हैंड प्रिंटिंग की।
हाँ।
तो हम बैठे थे तो मैंने वापस हमने सोचा कि यार अब होलसेल का काम करें, कुछ ना कुछ करें, वापस जाएं या इधर ही करें।
हम्म।
मैंने कहा इधर ही करेंगे, सारे कस्टमरों को जो पूरे Pakistan से हमारे पास उधर आते थे।
हज़रत तुमने बात एक की थी कि तुम्हारी वालदा ने तुमसे कहा कि वापस आ जाओ और वहाँ को छोड़ो।
नहीं, वो तो अभी दुबई तो नहीं गया था।
अच्छा, दुबई जाना बाकी रह गया। <laughs> अच्छा, आगे चलो।
तो मैंने देखा कि यहाँ पे ना एक चीज़ बनाते थे उरीगा में, फट्टे लगाए हुए थे और फट्टों के ऊपर ना वो औरतें आती थी अपना कपड़ा लेके और वो देती थी और वो डिज़ाइन ब्लॉक के बनवाती थी।
ब्लॉक डिज़ाइन, हाँ।
अब मेरा तो दिमाग उधर ही चलता था, गारमेंट की तरफ ही। मैंने कहा यार ये क्या एक एक आते हैं और एक एक बंदा वो अपनी मजदूरी करता है और वो चला जाता है। तो मैंने सबको ना बाकर को कहा कि इनको बुला के लाओ जितने लोग हैं, कोई पंद्रह बीस लोग थे उस प्लाजे में ना। तो मैंने कहा यार आज के बाद ना आप मेरा काम, आपको काम कितना को मिलता है? कहते हैं सर कोई आ जाता है तो एक दो पीस आ जाते हैं, हम कर देते हैं, उसकी मजदूरी फिर आठ दिन में वो आती है वो ले जाती है, ऐसे हमारे पास पड़े होते काम होता है तो हम कर देते हैं, बल्कि हम मज़दूरों को जो हमारे पास लड़के हैं उनको पैसे देने के लिए नहीं होते। तो मैंने कहा यार अगर मैं आपको काम दूं तो ये जो आप काम हज़ार रुपये में करते हो ये आपको दो सौ रुपये में करना पड़ेगा, क्योंकि मैं तो आपको परमानेंट दूंगा।
परमानेंट काम मिलता जाएगा।
तो उन्होंने कहा सर आप दें हम करेंगे। तो हमारा एक तय हो गया और मैंने एक रिस्क लिया कि वहाँ पे एक कपड़ा आता था बाहर इंडिया से, एक सिख बेचता था, तो वो बड़ा चलता था, उसी के ऊपर वो प्रिंटिंग करवाती थी। तो मैंने उस सिख को बुलाया। अब मैं बैठा काम कर रहा हूँ, कुछ नहीं है, ऑफिस है खाली। तो मैंने उस सिख को बुलाया और मैंने कहा यार आपके पास ये कितना आता है, क्रश का कपड़ा कितना आता है? तो कहता है सर हर हफ्ते गाड़ी आती है और वो दे जाती है और यहाँ तो इतनी खपत नहीं है। और मैंने कहा कितने थान आते हैं आपके पास? कहता है जी हंड्रेड एक थान ले आता है, कैरी होता था।
अच्छा।
तो मैंने कहा यार अगर मैं आपको कहूँ कि हज़ार थान मुझे हफ्ते के चाहिए तो फिर आप क्या करोगे? तो कहता है सर मंगवा लेंगे।
बिस्मिल्लाह जी बिस्मिल्लाह।
<laughs> तो मैंने कहा फिर आप एक हज़ार थान मंगवाएं और मुझे दे दें। और बाकर मुझे कहता है ये आप क्या कर रहे हैं, ये तो पता नहीं चलेगा या नहीं चलेगा। मैंने कहा छोड़ो आप।
फंस ना जाए।
हाँ, तो मैं तो हमेशा रिस्क लेता हूँ। तो मैंने वो हज़ार, मैंने कहा इस वक्त तुम्हारे पास कितना पड़ा हुआ? उसने कहा मेरे पास तो दो तीन हज़ार थान पड़ा हुआ है, क्योंकि वो जो आता है हर हफ्ते मुझे ख़रीदना होता है।
अच्छा, उसका बचा हुआ है।
तो यहाँ तो यहाँ तो थोड़ा थोड़ा ये लेते हैं, एक एक दुपट्टा, दो दो दुपट्टे। तो मैंने कहा यार हज़ार तो भेजो ना तुम।
मैंने हज़ार लेके उससे और वो जितने थे मैंने बुलाया, बांट के दे दिया और डिज़ाइनिंग भी बता दी कि ऐसे ऐसे आपने बनाना है।
बंदों को
आठ दिन में वो तैयार हो गया। उसको डाई करना होता है, कुछ प्रोसेस होता है, प्रिंटिंग करनी होती है, तो डिफरेंट जो दो तीन कलर थे जो चल रहे थे उनसे भी मशवरा किया, वो जो बनाने वाले थे, लेकिन उनको गाइड टोटली खुद किया कि यार सारे शुरू, और पूरे प्लाजे में मेरा काम हो रहा है और वो सोच रहे हैं कि इसने अब बेचना कहाँ है। तो बाकर मुझसे पूछता है कि भाईजान ये आप इतना बड़ा रिस्क क्यों ले लिया, जो पैसे हैं आपने इधर लगा दिए।
पचास हजार दुपट्टों का करोगे क्या?
तो मैंने कहा यार छोड़ो, मेरे जहन में है क्या हम बेचने हैं, हम बुलाएंगे वही वाले। हमने कॉलें शुरू कर दी, जो हमारे कस्टमर आते थे मुख्तलिफ फैसलाबाद से, पूरे Pakistan से आते थे अनारकली में, तो उनको कॉलें मैंने कहा करो और बुलाओ इधर, इनवाइट करो तो और ये दिखाओ उनकी दुकानों पे बिकेगा। खैर उनको भी हमने बुलाया और साथ में मैंने ये किया कि जितने नीचे फट्टे थे ना, जो पठान फट्टों पे बैठे होते हैं ना, ये उस प्लाजे में एक वो रुझान था फट्टों, मैंने उसको दस दस बीस बीस पीस जाके ना वहाँ रख दिए कि यार बिकेगा तो पैसे दे देना। तो सुबह मेरे पास फट्टों वालों की लाइन लगी हुई थी <laughs> कि और माल चाहिए, क्योंकि वो एक ही दिन में बिक गए थे। दो दिन लगे, एक दिन लगा, वो वो आते थे और जो बना रहे होते थे, हमने जनाब इधर जगह ली, सारे फट्टों वालों को उधर फट्टे लगवा दिए और जनाब काम शुरू हो गया।
सारा माल निकल गया
और सौ डेढ़ सौ बच्चा वहाँ काम करता था और पूरे Pakistan में वो लाखों के हिसाब से वो दुपट्टा बेचा एक ऑफिस में बैठ के,
ब्लॉक प्रिंट का।
ब्लॉक प्रिंट हर औरत ने वो लिया है अंकल। और इतना कोई वो हिट हुआ, उसके बाद फिर वेलवेट आई, फिर और चीज़ें आती गईं।
एक सवाल एक सवाल एक सवाल, ये दुपट्टा कितने का होता था अंदाज़न, ताकि इससे पता चले?
देखें ये हज़ार बारह सौ रुपये का हमने स्टार्ट किया, एंड में ढाई सौ रुपये का बिका,
यानी नीचे आके बिका,
यानी उसकी कॉस्ट कम होती गई, आहिस्ता आहिस्ता हमें जुगाड़ मिलते गए।
सस्ता पड़ता गया। हाँ।
ठीक है, हमने वही जो क्रश जो इंडिया से आती थी वो गुजरांवाला में बनवाई, एक पूरी मिल चलवा दी।
हम्म।
ठीक है, क्योंकि लाखों के हिसाब से दुपट्टा बिक रहा था, कराची जा रहा था, पूरे पंजाब में जा रहा था, सिंध में जा रहा था, सरहद में जा रहा था। हर औरत को उस सूट के साथ वो वाला दुपट्टा चाहिए।
गोल्डन कलर का होता था, ऊपर वेलवेट की पट्टी लगी होती थी, तो वो उसका मैं पायनियर था। उसके बाद हज़ारों लोगों ने बनाए बनाए, मैंने वो बंद किया, मैंने दूसरी चीज़ निकाल ली। यानी ये मेरा एक,
एक एक सेकंड के लिए यहाँ हम थोड़ा सा वो रुकते हैं। अगर कोई भी इंसान काम कोई भी करता है, कोई भी करे,
कोई भी काम छोटा नहीं होता, मैं ये कहता हूँ।
अच्छा एक तो ये हो गया।
हाँ
दूसरी बात, क्या उसको ये पता होना चाहिए कि ये इसकी भी एक एक्सपायरी डेट है, इन द सेंस कि और लोग भी आ जाएंगे और लोग नया नया माल लेकर आएंगे, तो उसके लिए तैयार होना चाहिए कि अब मैं नया रास्ता ढूंढूं।
देखें, लोगों की जो नाकामी होती है ना, वो रिस्क नहीं लेना चाहते,
डर होता है ना चेहरों पर।
ठीक है, डर होता है उनको, ये होता है। मुझे ये डर नहीं होता। मैं देखिए, मैंने हज़ार दुपट्टा बना ली, मुझे नहीं पता था कि ये बिकना है कि नहीं बिकना। हज़ार थान मीन्स एक थान में से चार या पांच दुपट्टे निकलते थे, या बल्कि इससे भी ज़्यादा, ठीक है। तो वो यार मैंने बना लिया। अब मुझे बताएं कि अगर वो ना बिकता तो गए थे पैसे, लेकिन क्यों ना बिकता?
क्या कहा जो बिका ये भी बताते चलो, यानी रखा और बिकना।
नहीं, क्यों नहीं बिकता? अपने ऊपर के, अपने ऊपर आपको इतना कॉन्फिडेंस होना चाहिए ना कि आपके अंदर अगर कॉन्फिडेंस ही नहीं है और आप चीज़ बनाए जा रहे हो, आपको खुद ही कॉन्फिडेंस नहीं है कि ये बिकेगी, तो फिर आप कैसे? पहले बनाओ, रिस्क लो। मैंने रिस्क लिया, बनाया। उसके बाद देखें, एक वेलवेट आती थी स्पंज,
अच्छा,
और वो ढेर लगे हुए थे, कोई उसे ख़रीदता नहीं था। तो मेरे पास एक आज़म मार्केट का दोस्त आया, वही जो पुराने दोस्त थे वो फिर आना शुरू, वो भी मुझसे माल लेते थे। तो वो आया, वो उसने कहा यार इकबाल मैं कोरिया गया था तो कोरियन ये वेलवेट मैंने लाट पूरी उठाई, तो यार इसका अब मैं क्या करूं, ये बिकती नहीं। तो मैंने कहा दे जाओ यार, फैक्ट्री थी इधर चुंगी अमर सिद्धू में, तो मैंने कहा दे दो सैंपल, आप भिजवाओ मुझे, तो मैं इसका कुछ करता हूँ। तो मैंने लड़कों को कहा कि इसका कुछ करें यार, बहुत ज़्यादा इसकी क्वांटिटी है, इसने ख़रीद ली। अब लॉट उसने ख़रीदी कहीं से, तो मैंने उसको वो बना दिया गोल्डन कलर लगा के ना, तो उसको मैंने एक कमीज़ डिज़ाइन की, वही पुराना एक्सपीरियंस चल रहा था। तो मैंने उसे भेजा, तो उसे ऑर्डर मिलना शुरू हो गया। वो ऐसे कोई ऑर्डर मिले कि दुपट्टा इधर से ख़त्म हुआ तो वेलवेट शुरू, फिर वेलवेट वेलवेट वो मिलती ही नहीं थी, वो ख़त्म हो गई, लॉट ख़त्म हो गया, वो मिलती नहीं थी।
लॉट खत्म हो गया था।
फिर वो पहले वो सूट लो कॉस्ट पे था, फिर वो बाकायदा वेलवेट इंपोर्ट होना शुरू हो गई, और इतनी बनाई हमने, इतनी बनाई अंकल कि मैं आपको बता नहीं सकता।
अच्छा, ये क्या फ्रॉम डे वन टू ये जो वेलवेट का ज़माना है, कितना वक्त गुजर चुका है?
मैं हाँ जिस दिन तुमने पहले शुरू किया था ना बाईस सौ रुपये से,
डे वन डे वन तो दस साल पंद्रह साल तो गुजर चुके हैं ना इस सारे मैटर को।
यानी इस, इस मुकाम पे आते आते पंद्रह साल लगते हैं।
पंद्रह साल लग गए।
अच्छा।
लेकिन पंद्रह साल के अंदर मेरे पास क्या कुछ नहीं था। मेरे पास कोई पाँच छः गाड़ियाँ थीं, घर था।
एक सेकंड एक सेकंड।
zero होने के बाद एक दफ़ा zero बिल्कुल।
फिर दोबारा खड़े हुए, फिर तो मैं ये, क्योंकि इसके बाद एक थर्ड फ़ेज़ आएगा, थर्ड एपिसोड में भी हम लेके जाएंगे इस बात को, कि जो पहले दिन बाईस सौ रुपये का एक बंदे ने काम शुरू किया था, एक बंदा तुम्हें तुम्हारा ही नाम है, एक बंदे से हमने काम शुरू करवाया था, तो वो दस और पंद्रह साल में कितने वॉल्यूम ऑफ वर्क कर रहा था, कितने हज़ार रुपए, कितने लाख रुपए, कितने करोड़ रुपए में उसने ये पंद्रह साल का सफ़र जो किया है, उसमें उसने अपनी वैल्यू क्रिएट की है, कितनी होगी?
अंकल मेरे ख्याल में कोई पाँच छः मिलियन का महीने का काम हो जाता
पाँच मिलियन यानी पचास लाख, पचास लाख मतलब छः करोड़, छः करोड़ के लगभग, पाँच छः करोड़ के लगभग सालाना का टर्नओवर होता है।
सालाना। हाँ
बाईस सौ रुपये से शुरू हुए थे,
जी
वक्त लगा, जैसे पेड़ आहिस्ता आहिस्ता उगता है और फिर फल देता है, एक दिन में तो नहीं देगा।
बिल्कुल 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 बिल्कुल।
अच्छा, तो ये हो गया। अब दूसरा सवाल आप ये बताइए।
ये इसके बाद फिर एक इतना बड़ा झटका है।
अच्छा, एक और झटका आया,
हाँ, एक इतना बड़ा झटका है कि वो फिर फिर एक दफ़ा फ्लैट कर दिया उसने, ज़मीन दोज़ हो गए।
ज़मीं दोज हो गए। अच्छा, वो क्या था?
असल में ना ये इंसान को बढ़ाने के लिए अल्लाह ताला देता है ऐसे झटके कि वो आगे, असल में तो उसने उठाना होता है उसको।
हाँ,
मेरा इस बात पे बिलीव है
कि गिरा गिरा के उठाता है।
हाँ, मेरा जब माल वहाँ से कुवैत से वापस आया ना अंकल, तो एक शेख साहब थे जिनका मैं काम करता था पहले, तो वो मुझे दे, देखते थे कि यार ये बच्चे ने, वो मेरे पास आ जाते थे, आके बैठते थे और मेरे पास कस्टमर की लाइन लगी होती थी और वो बेचारा बैठा होता था।
अच्छा,
तो वो कहता है यार, एक दिन आके कहता है इकबाल यार तू कहाँ से चला और आके तुमने मेरे साथ दुकान डाल दी और अब मेरे पास कस्टमर आते नहीं हैं, तुम्हारे पास आते हैं, मुझे भी टिप बताओ। मैंने कहा यार
यही तो हम हमारे इन एपिसोड्स का यही एक मकसद भी है। इसमें हम दो सेगमेंट्स को ढूंढ रहे हैं।
अच्छा, उसने मुझसे एक बात की, मैं और बाकर बैठे थे और कुवैत से माल आया और उस प्लाजे की जो वो वॉकवे होता है ना, उसमें सारा माल भरा हुआ था और लोगों के गुजरने की रास्ता नहीं था क्योंकि हमारे पास वेयर हाउस नहीं था।
उसमें माल भरा हुआ था,
तो मैंने वहाँ ही रख दिया। मैंने कहा अच्छा यार ऐसा ऐसा अब कुछ करते हैं इसको किसी जगह नीचे सफाई करवा रहे थे, तो वो जब आया तो पूरा कंटेनर उतरा वहाँ।
तो मैं मेरे पास आ गया और बड़ा अफसुर्दा, अच्छा आदमी, मुझसे प्यार करता था।
अच्छा।
तो मुझे कहता है कि इकबाल यार, मैं हंस रहा था किसी बात से ना, हम दोनों भाई ना आपस में बातें करके हंस रहे थे, तो हम बिल्कुल ज़ीरो हो चुके थे। तो मुझे कहता है कि इकबाल यार तू हंस रहा है, तेरा माल बाहर पे है।
हम्म।
तो मैं क्या हो रोवां ते फिर की माल कोई बिक जाएगा कुछ? कहता है यार बड़ा दिल है आपका। मैंने कहा साकिब साहब उनका नाम था, मैंने कहा साकिब साहब आप एक बात बताएं, जब मैं आया था आपके पास
हम्म।
उस वक्त मेरे पास क्या था?
हम्म।
कहता हाँ यार। तो मैंने कहा आज देखो इतना माल तो है ना,
हम्म।
हैं, ये जो माल पड़ा है ये भी पैसे ही हैं, हैं।
हाँ, एक तरीके के हाँ।
तो कहता है यार अगर शेख था वो, कहता है यार अगर मैं होता ना तो मुझे शायद हार्ट फेल मेरा हो जाता, तुम हंस रहे हो यार, तुम्हें खु-, तुम इतना तुम्हारा वो जिक्र है और इतना दिल है। तो मैंने कहा यार ये अल्लाह का then है और मुझे तो कोई फिक्र नहीं है।
उसी ने दिया है, वही ले ले।
हाँ, और मैंने जब काम स्टार्ट किया था तो मैं आज भी वही सोचता हूँ कि यार अल्लाह ताला ने ये तो सारे काम कर रहा है मुझे आगे बढ़ाने के लिए, और आप देखिएगा मैं आगे बढ़ जाऊँगा। और वो फिर उसके बाद अंकल एक मेरे ऊपर फेज़ आया,
इधर मैं तुमसे थोड़ा सा माजरत चाहता हूँ क्योंकि हमारी लिमिटेशन होती है। अब हम जाएंगे तीसरे एपिसोड पे, तीसरे एपिसोड पे जाएंगे और वहीं से सिलसिला शुरू करेंगे जहाँ से मुनक़ता हुआ।
तीसरे पे जाएंगे जी, ठीक है जी,
ख़वातीन हज़रात, हमारे तीसरे एपिसोड का ज़रूर आप इंतज़ार कीजिएगा और उसको देखिएगा, क्योंकि हम बतदरीज इस प्रोग्राम को आप अपनी ट्यूशन समझें कि एक बंदे ने किस तरीके से अपनी ज़िंदगी को बनाया है, किस तरीके से हमारी यंग जनरेशन भी ट्यूशन ले रही है इससे और अपनी ज़िंदगी के दिन अच्छे कर सकती है। Thank you very much, thank you.
thank you जी, बहुत शुक्रिया आपका
अस्सलाम वालेकुम। Startup एंड सक्सेस के एपिसोड नंबर थ्री में आपको खुश आमदीद। हम इकबाल साहब से और इकबाल की जो ज़िंदगी की जो उन्होंने सीढ़ियाँ चढ़ी हैं उस सिलसिले में गुफ्तगू कर रहे थे और उन्होंने अपनी ज़िंदगी का निचोड़ हमें बताया कि उन्होंने कहाँ से शुरू किया और आज वो किस मुकाम पर मौजूद हैं और किस तरह से ये इंस्पिरेशन यंग जनरेशन के लिए, जबकि उस वक्त उनके पास इतने वसाइल नहीं थे, उस वक्त तक टेक्नोलॉजी इतनी आगे नहीं थी, आज जबकि इतना ज़माना बदल गया है तो किस तरीके से नई जनरेशन अपनी ज़िंदगी को उस्तवार और बेहतर कर सकती है। अस्सलाम वालेकुम, खैरियत से हैं?
जी। वालेकुम अस्सलाम, क्या हाल है?
मुबारक हो आपको, तीसरी एपिसोड पे हम आ गए हैं।
<laughs>
अच्छा ये बताएं, हमने आखिरी जो प्रोग्राम किया था उसमें आप एक ऐसे झटके की बात कर रहे थे जिससे आप ज़मीं दोज़ हो गए बिल्कुल ही, जिसे कहते हैं ना ख़त्म हो गए, जिसे कहा जाए zero पे आ गए आप। और आपने ये भी कहा था कि zero पे आना बहुत ज़रूरी होता है इंसान की कामयाबी के लिए।
हाँ बिल्कुल। बिल्कुल।
अल्टीमेट जो कामयाबी है उसके लिए आपने दो तीन मरतबा गिरना होता है ताकि जब फिर खड़े हों तो मजबूती से खड़े हों।
लेकिन देखें सक्सेस जो है ना, वो सबसे पहले जो आपके साथ आपके बिलीवर्स होते हैं ना,
अच्छा।
वो उनको आपको साथ लेके चलना है और उनसे आपने कैसे काम लेना है, ये सबसे बड़ी बात है। और इस सक्सेस में शायद मैं अकेला होता तो यहाँ तक शायद ना पहुँचता। इस इस सक्सेस में मेरे भाई ने मेरा इतना साथ दिया है कि अगर वो ना होता बाकर बिलाल तो शायद हम यहाँ तक ना पहुँच सकते। हम हम दोनों भाइयों में इतना कोई इत्तेफाक कि मैं जो कह देता हूँ ना, फिर वो चाहे सारा कुछ डूब जाए ना, तो उसने कहना है कि जी भाई।
पत्थर की लकीर है। अच्छा।
तो ये सबसे बड़ी कामयाबी का जो राज है ना उसमें।
आप लोग डिस्कस करते हैं ये मामला जो अभी कोई नई वेंचर हो, नया प्रोग्राम हो, वेंचर करते हो?
बिल्कुल बिल्कुल करते हैं, डिस्कस करते हैं, लेकिन सम टाइम ऐसा होता है कि मैं बड़ा वो हूँ, जो मैंने काम करना है ना बस उसका ऑर्डर देना है और वो काम हो जाना। ऐसा नहीं है कि मैंने इससे भी मशवरा उससे भी मशवरा, मशवरे मशवरे वाले बात नहीं। तो लेकिन हम करते हैं आपस में दोनों भाई मशवरा करके चलते हैं।
रेजिस्टेंस मिलती है, इसलिए मैं पूछ रहा हूँ, इसलिए मैं पूछ रहा हूँ।
हाँ सम टाइम सम टाइम बाकर की जो आदत है ना, वो सबसे पहले वो ना करता है, लेकिन वो एक ही दिन में वो ठीक हो जाता है, फिर उसको समझ आ जाती है।
अच्छा। फिर उसको समझ के उसको फिर हो जाता है, क्योंकि ये देखना ये है कि कल को ये जो हमारे नई जनरेशन है, नए लोग हैं जो इस इंस्पायर होंगे स्टोरी से, तो अगर वो भी अपने साथ एक टीम लेके चल रहे हैं, अपने दो तीन भाई लेके चल रहे हैं, तो उनमें भी ज़रूरी नहीं कि सब में इत्तेफाक हो, मतलब इत्तेफाक ऑन एन आइडिया हो, रेजिस्टेंस आए, आपस में डिस्कस करें, उसके प्रोज एंड कॉन्स डिस्कस करें और उसके बाद जंप कर जंप लगा दें।
नहीं, टीम के बगैर तो आप कुछ नहीं है। हाँ हाँ जी, लेकिन अंकल उसमें देखें, आप अगर किसी को लीडर बनाते हैं ना, तो लीडर का जो फैसला होता है ना, फिर उसके ऊपर आपको आंखें बंद करके चलना है, चाहे आगे खाई है तो आपको गिरना है।
नहीं वो हमारे क्या
और बहुत सारे लोग जो होते हैं ना, वो लीडर को फॉलो नहीं करते, तो इसकी वजह से ना वो फिर अगर सही भी काम हो ना, अगर उस उसने एक दफ़ा कह दिया ना कि भाई ये सही नहीं है, और वो फिर उसको उस तरीके से फॉलो नहीं करेगा कि मैंने तो ये कहा था कि ये ठीक नहीं है, तो यहाँ पे जब चीज़ें आती हैं ना तो वो ठीक नहीं होता।
हम्म।
लेकिन मेरे भाई ने जो मैंने कह दिया, चाहे सामने घाटा नज़र आ रहा है ना, उसने कहना अब करना है, अब चेयरमैन ने कह दिया तो करना है।
छलांग लगानी है।
ये बातें हो रही होती हैं, आपके सामने ही है।
अच्छा, इसको हम हमारी इस्तिलाह में जो किश्ती होती है जो समंदर में जाती है मछली पकड़ने, उसमें एक बंदा होता है जिसको नाखुदा कहते हैं, नाकुआ,
हाँ, उसके बगैर तो हाँ
वही रास्ता लीड करता है और वही लीडर ऑफ द टीम होता है, चाहे वो डुबो दे या कैच लेकर आ जाए, ये उसके हाथ में होता है और पूरी टीम उसको फॉलो करती है।
बिल्कुल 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 ऐसा ही ऐसा ही है, ऐसा ही जी। इसके बगैर नहीं चल सकता निज़ाम। जो यहाँ पे तीन चार पांच लीडर होते हैं ना, वो निज़ाम जो है ना वो फिर अपनी अपनी उसकी उनकी सिमत होती है और अपने अपने उनके टारगेट होते हैं।
बस हर एक अपनी अपनी तरफ खींचता है।
तो जब आप किसी लीडर को लेके चलते हैं तो उसको फिर आप सोचते हैं कि यार ये बहुत सारी चीज़ें ऐसी होती हैं कि जो उनको नहीं पता होता, मुझे पता होता है। तो
तो ये चलें, ये तो हो गया, सब कुछ हो गया। ये गेट टेक्नोलॉजीज जो थी, अच्छा सॉरी, इससे पहले मैं आपसे पूछना ये चाह रहा हूँ कि आपने एक कंपनी बनाई थी गेट स्टाइल के नाम से,
अच्छा नहीं, इससे पहले जब हमें लॉस हुआ तो मैंने वही वाला काम किया दोबारा।
कपड़े का,
वहाँ से जब हम दोबारा सक्सेस हो गए, दोबारा तीन चार साल गुजर गए, तो उसके बाद फिर मेरे जहन में एक बात आई कि हमें अब एक्सपोर्ट करना है।
ठीक है।
तो एक्सपोर्ट के लिए मैंने यहाँ से एग्ज़िबिशन जो वो दुबई में जो सालाना होती है, क्या एक्सपो, हाँ
अच्छा, दुबई अब आ गए, यानी मैं यूँ लेके चलूँ Saudi Arabia, Kuwait and now Dubai.
हाँ, उसके दरमियान में मस्कत, कुवैत, पूरे गल्फ़ में हमने की।
अच्छा,
और फिर मैंने ये बुक की दुबई वाली जो बड़ी एग्ज़िबिशन होती है महीने की ना, तो हुआ ये कि पूरा भरपूर एक साल तैयारी होती रही। तैयारी होने के बाद माल रेडी हुआ और उसके मुताबिक पूरा हमें पत, समझ आ गई थी गल्फ़ में क्या बिकता है। तो हुआ ये अंकल कि मैं यहाँ से कराची गया, तो कराची में मेरा जब माल वहाँ पहुँच चुका था तो मेरा मेरी फ़्लाइट थी, तो मेरा बैग जो था वो चोरी हो गया। मैं फ़ोन कर रहा था तो किसी ने उठाया और ले गया कराची से।
कराची से
पासपोर्ट उसके अंदर था, सारा कुछ उसके अंदर चला गया। तो ये कितना बड़ा झटका था कि एग्जीबिशन के लिए माल जा रहा है और मेरा कोई जानने वाला नहीं है दुबई में, और मैं यहाँ से कराची
अटका हुआ।
फ़्लाइट के लिए रेडी था। चार घंटे के बाद मेरी फ़्लाइट थी, तो बैग जो था वो कोई ले गया।
तो वहाँ से मैं वापस आया लाहौर, आके नया पास, उस वक्त पासपोर्ट में पंद्रह बीस दिन लग जाते थे।
मैं एग्जीबिशन सत्यानाश हो गया।
एग्ज़िबिशन चली गई और माल वहाँ पोर्ट पे पड़ा रहा, तो रेंट भी पड़ गया, वहाँ स्टाफ हायर किया हुआ था, बहुत सारे मसाइल बन गए, एकदम सारा कुछ ही चला गया। हुआ ये कि जो हमने वहाँ के लिए पूरे गल्फ़ में सप्लाई करने के लिए हमने माल तैयार किया था कि वहाँ लोग आएंगे, दुकानदार जो हमसे ख़रीदेंगे, तो बहुत बड़ा सेटअप था, बहुत बड़ा वो था। तो एग्ज़िबिशन जब मेरा वीज़ा दोबारा लगा तो एग्ज़िबिशन गुज़र चुकी थी।
एक सेकंड यहाँ पे मैं लूँगा। बहुत बड़ा प्रोग्राम था, बहुत बड़े कंटेनर्स थे, सब कुछ था। एक ख्याल आता है, जो एक कौल है मौला अली का, मैंने तुझको पहचाना अपने इरादों के टूटने से। तुम्हारे तो इरादे बहुत थे, बड़े बड़े कंटेनर्स थे, बड़े वो थे, लेकिन उसने अपने आप को पहचानवाना था कि तुमको एक डुबकी दी। अब जब तुम उठे तो तुम पहचान गए कि नहीं बॉस मैं नहीं हूँ, बॉस ऊपर है।
हाँ, ऐसा ही है। अब देखें ना, एकदम सारा कुछ आपका ठीक चल रहा है।
हाँ, ये बॉस ने तो तुमने अब उसी दिन से अपने बॉस का नाम अपने ऊपर लगा के बैठे हुए हो।
हाँ बिल्कुल जी, उसके बगैर तो निज़ाम ही नहीं। मैं जब एकदम पता ही नहीं है कि आपके साथ ये होने वाला है तो क्या करोगे आप? सारा कुछ ठीक चल रहा है, पूरा शेड्यूल ठीक है, मैं जा रहा हूँ वहाँ, रेडी है, स्टॉल डेकोरेशन हो रही है और आप मैं भी मौजूद नहीं हूँ।
आप मौजूद नहीं हो,
फिर वो माल भी नहीं छूटा क्योंकि माल जो लगा हुआ था मेरे नाम पे, पासपोर्ट की कॉपी, ये वो,
ये सब। हाँ,
तो बहुत सारे उस वक्त इतना फास्ट नहीं था निज़ाम, ऐसे ही था कि एक बंदे के ऊपर निज़ाम चलता है। तो फिर मैं वहाँ पहुँचा, मैंने जाके वो माल रिलीज़ करवाया। अब माल रिलीज़ करवाया तो मेरे पास रखने के लिए उस माल को जगह नहीं थी,
जगह नहीं थी।
बड़ी परेशानी। मैंने एक ग्राउंड में ला के माल रिलीज़ करवाया रात के दो बजे, और वो जो ट्रक थे वहाँ उतरवाए एक ग्राउंड में, और जनाब सारी रात वहाँ बैठा सोच रहा हूँ कि अब मैं क्या करूँ, इसका हो चुकी है।
एग्जीबिशन तो हो चुकी है।
अब मैंने सोचा कि अच्छा मार्केट में कोई ट्राई करते हैं किसी से। उन दिनों में मैंने कुछ बातें कर ली लोगों से, नंबर शंबर लेके जो वहाँ के दुकानदार थे।
खैर सारी रात मैं वहाँ बैठा, वो सुबह सुबह सफाई करने आ जाते हैं, वो गाड़ियाँ आ गईं, उन्होंने कहा ये क्यों रखा हुआ है भाई। होटल में नहीं जा सकता था कि माल का क्या बनेगा।
पीछे क्या होगा?
तो ये एक टाइम था जो बड़ा मेरे ऊपर।
सबर आजमा था।
हाँ, सारी रात मैं वहाँ बैठा, सुबह जब दुकानें खुली तो फिर किसी बंदे को कह के वेयर हाउस लिया, फिर माल वहाँ शिफ्ट किया। लेकिन आप यकीन करेंगे कि इतनी बड़ी टेंशन थी कि यहाँ काम सेट है, यहाँ चल रहा है,
और वहाँ पे तन्हा बैठे हैं,
और वहाँ पे तनहा, यहाँ पे इतने मुलाजम हैं काम करने वाले, वहाँ आपको ख़ुद सारा कुछ करना पड़ रहा है। तो
बेसरो सामानी का।
हाँ, और कोई जानने वाला नहीं था कि ऐसा नहीं कि मेरी कोई हेल्प करे। फिर मैंने वो वेयर हाउस लिया, वहाँ पे कोशिश की क्योंकि माल इतना ज़्यादा था। तो फिर मैंने फ़ैसला किया पंद्रह दिन के अंदर अंदर कि यार अब क्या किया जाए। फिर मुझे वहाँ एक स्टोर डालना पड़ गया,
अच्छा, ओके, अपना आउटलेट।
अपना आउटलेट। मैंने कहा ऐसे सारे वहाँ पे उधार मांगते थे और वो करते थे, तो मैंने कहा कैद किधर इधर रिकवरियाँ करने आऊँगा। तो मैंने सोचा कि अच्छा ठीक है, अब फिर अल्लाह ने जो करना था वो कर दिया। तो मैंने वहाँ पे एक स्टोर डाला। वो अंकल एक साल के अंदर अंदर छः हुए
अच्छा,
और होलसेल का काम किया, वहाँ पे बड़ा काम किया। पाँच साल, यानी एक दफ़ा ज़ीरो हो गया था, बिल्कुल ज़ीरो। छः महीने इतनी को परेशानी थी Pakistan में, क्योंकि सारा कुछ उस उसके लगा, लगा हुआ था।
उस पे लगा हुआ था
तो यहाँ गाड़ियाँ बेच, घर बेच, जो भी कुछ था, हाँ, तो वो एकदम सेटअप ही दुबई में शिफ्ट हो गया।
फिर से। ठीक है,
तो यहाँ डिस्टर्ब हो गया, क्योंकि आपके पास कैश फ्लो नहीं होगा तो आप डिस्टर्ब हो जाओगे।
सही बात है, तनख्वाहें कहाँ से देंगे?
और मुझे फिर वहाँ रहना पड़ गया, यहाँ का सारा निज़ाम जो था वो दरम बरम हो गया। तो ये भी एक फ़ेज़ ऐसा था जो मेरी ज़िंदगी में, लेकिन हिम्मत की और एक साल में छः स्टोर बने और वहाँ पूरे दुकानदारों को सप्लाई हमारी होती थी और इतना पैसा कमाया। फिर बाहर से, थाईलैंड से, इधर उधर से काम किया, वहाँ पे रह के होलसेल का काम किया।
यानी धर्म भरम से आपने दिरहम और भरम कमाया।
ऐसा ही,
<laughs> वही तो अल्फाज है।
हाँ।
अच्छा चले।
और फिर वो जो आपकी बात है, मैं वापस आया तो मेरी वालदा की तबीयत ना बड़ी ख़राब हो गई थी।
अच्छा,
तो शादी हो गई मेरी।
अच्छा।
तो मैं कोई छः महीने ना, पहले तो मैं महीने दो महीने के लिए गायब होता था और आ जाता था। वालदा मेरे साथ बहुत अटैच थी, तो मुझे कहती हैं, मैं जब वापस आया ना तो मुझे दरवाज़े के बाहर खड़ी करके कहती हैं अभी आप वापस नहीं जाओगे। मैंने वो उधर अपना विला लिया था, यूके में वेयर हाउस बनाया था, सारा कुछ मुझे ख़त्म करना पड़ गया। और मुझे कहती हैं रखो मेरे सर पे हाथ और अब अब आज के बाद तुमने, मैंने कहा माँ जी तबाह हो जाएगा सारा कुछ, छोड़ दें ना करें, उधर इतने मुलाजम हैं, इंडियन थे, पाकिस्तानी थे, दोबारा सारा कुछ खड़ा किया।
सब कुछ है, यानी आपने दोबारा खड़ा किया है।
नहीं, चार साल गुजर चुके थे, पाँच साल, तो इतनी दुकानें, काम बड़ा अच्छा था। तो मुझे कहती हैं बस तुम वापस आ जाओ अब मैं, क्योंकि उनका बीपी और बहुत सारी उनको शुरू हो चुकी थी। तो मैंने कहा अच्छा ठीक है। फिर मैं, मेरी वाइफ मुझे कहती हैं, मैं अभी घर लेके इंटीरियर करवा के आया था कि हम वापस आएंगे, मिलवाने लाया था, तो सारा कुछ सेटल था, हर चीज़, और वापस जाना था, नया सामान, हर चीज़ पूरे घर का। तो मुझे कहती हैं मेरी वाइफ ने मुझसे, मैंने कहा ठीक है माँ जी नहीं जाऊँगा। तो मेरी वाइफ मुझे कहती हैं कि नहीं जाएंगे, वाकई नहीं जाएंगे, नहीं यकीन नहीं आ रहा था कि नहीं इतना कुछ है।
अभी उनको यकीन ही नहीं आ रहा।
तो मैंने कहा हाँ जी वाकई नहीं जाएंगे। और सुबह मैं उठा तो मैंने वालदा को कहा कि माँ जी इतना नुकसान हो जाएगा, ये सारा कुछ बंद करने में इतना बड़ा नुकसान हो जाएगा वहाँ के सारे सिस्टम।
उन्होंने क्या कहा, क्या कहा?
तो उन्होंने मुझे कहा कि इकबाल नुकसान को तुम छोड़ो, ये मेरा काम है, तुम्हारा काम नहीं है। और तुम्हें आज अगर सौ रुपया मिल रहा है ना तो फिर सात हज़ार मिलेगा, यानी सत्तर गुना ज़्यादा मिलेगा आपको।
हम्म
तो मैंने कहा अच्छा ठीक है। मैंने हंस के ये बात कर दी और इधर से मैंने फ़ोन कर दिया वहाँ जो मेरे स्टाफ थे। तो मैंने कहा यार दुकानें सारी जो है ना उनको डिस्पोज ऑफ करो और बस वापस आओ।
क्लोजर करो, हाँ।
इतना बड़ा वेयर हाउस था, एक डॉलर में एक दिरहम में एक पीस बेचा इकट्ठा ऐसे, इतना सत्तर हज़ार अस्सी हज़ार पीस था।
हाँ, स्टॉक लॉट, हाँ,
फिर दुकानें थीं, फिर वो यानी जितने में जो जो बिका वो करके औने पौने करके मैं ग्वादर चला गया।
औने पौने। एक मिनट एक मिनट एक मिनट, यानी लाहौर से ग्वादर में क्यों गए?
यानी हाँ प्रॉपर्टी, मैंने कहा पैसा जो आएगा तो प्रॉपर्टी का शुरू करूँगा।
अच्छा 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 प्रॉपर्टी।
तो प्रॉपर्टी का शुरू किया, अल्लाह ताला ने उस वक्त तो खैर
मगर तुम जो बता रहे हो मुझे कि वो जो टाइम था प्रॉपर्टी का वो बूम का नहीं था, वो तो गिरने का टाइम था।
गिर रही थी प्रॉपर्टी उस वक्त, तो मैंने कुछ प्रॉपर्टी लेके छोड़ दी और साथ ही गेट स्टाइल के स्टोर बनाने शुरू कर दिए। ये मैंने चौदह स्टोर बनाए, फिर वही वाला पंजाब में चौदह स्टोर बनाए। तो ये चले चार पाँच साल बड़े सक्सेस चले, लेकिन उसके बाद मैनेजमेंट और ये नहीं कर सका, तो फिर एलईडी लाइट की तरफ आए। एलईडी लाइट में आपके सामने है पूरे Pakistan में हम पायनियर हैं, हमने लॉन्च की और लोगों को अवेयरनेस दी, तो यानी एनर्जी की तरफ आ गए।
इस तरह से गेट टेक्नोलॉजीज। एक छोटा सा सवाल, ऑफ कोर्स कोई जाके इसको वेरीफाई नहीं करता है, आज तुम्हारी गेट टेक्नोलॉजीज की क्या मार्केट कैपिटलाइजेशन है? यानी क्या ये एक लाख रुपए की कंपनी है, ये दस लाख रुपए की, क्या तुम इसको, इसकी वर्थ कैसे तुम एसरटेन करते हो? उसकी वजह ये है कि ये सफ़र के एक ऐसे हिस्से में तुम आ गए हो कि जहाँ पे तुम कह सकते हो कि जी इतना सफ़र किया और इतने मैंने जमा कर लिए हैं जो इस सूरत में है।
नहीं अंकल देखें, अब तो अल्लाह का शुक्र है कि हमने दस साल पहले एक ब्रांड खड़ा किया था। <clears throat> अब Pakistan में आलमोस्ट जो आउटडोर लाइटिंग है वो हमारी ही लगती है। तो
हाँ, ये दुरुस्त है कि तुमने फिलिप्स को यहाँ पे टफ टाइम दिया और फिलिप्स को मार्केट से आउट किया?
नहीं, ये तो देखें कहना अभी सही नहीं है।
कबल वक्त है। हाँ,
<laughs> तो जो हमारा शेयर,
लेकिन उनको उनको कितनी डस पहुंचाई, यानी उनकी टोटल मार्केट के ऊपर कंट्रोल था।
जो जो हमारा शेयर है ना वो हमें मिल जाता है, क्योंकि हम पायनियर हैं और हमने जो आर एन डी की प्रॉपर एलईडी लाइट को लाने, हमारे बाद फिलिप्स शुरू हुआ,
अच्छा अच्छा, एक सवाल,
तो हमने क्वालिटी जो
एक सवाल, क्योंकि तुम millions और उसकी बात करते हो, हम पुराने लोग हैं, लाखों करोड़ों की बात करते हैं, क्या तुम अभी समझते हो कि ये बिलियन रुपी कंपनी है तुम्हारी? या नहीं, टैक्स वाले की बात नहीं, बताना है लोगों को कि बाईस सौ रुपये से बिलियन तक पहुंचने का सफ़र कैसा?
क्यों टैक्स वाले ने पीछे? जी बिल्कुल अल्हम्दुलिल्लाह, अगर सारों को आप मिलाएं तो more than that.
More than that है। तो यानी आप ये कहना चाहते हैं कि भाई साहब बाईस सौ रुपये पॉकेट में अगर हो तो बिलियन दूर नहीं है। <laughs> वक्त लगाएगा लेकिन बिलियन तक पहुंच सकता है इंसान।
क्यों नहीं, आप हिम्मत करें, आप आप अपनी नीयत ठीक रखें।
क्यों? कुछ फार्मूला चाहिए, फैमिली मेंबर सब सपोर्ट हो, आइडिया नया हो।
जी बिल्कुल, आप अपनी टीम को साथ रखें, आप अपना किसी भी स्टेज पे हिम्मत ना हारें तो नामुमकिन नहीं है कोई भी चीज़।
नाजरीन, हम जब फोर्थ एपिसोड में इंशाल्लाह आपके पास आएंगे तो हमने जैसे अभी कहा कि बाईस सौ रुपये से लेके billion dollar, billion rupee company कैसे बनाई जाती है, वो तो हमने आपको सफ़र का पूरा तफसीलात दी। अगर आपको कुछ सवालात हैं कमेंट्स में आप ज़रूर लिखिए, वो कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, शेयर कीजिए ये इन्फॉर्मेशन। हमें कोई शौक़ नहीं है अपने आप को मशहूर करने का, लेकिन अगर हमारे इस इकबाल साहब के इस अमल से इस मुल्क में लोगों की खुशहाली आती है तो हमें इससे बहुत खुशी होगी। हमारा चौथे एपिसोड में हम आपको टिप्स देंगे पॉइंट वाइज, ये करो, और आज की टेक्नोलॉजी को मद्देनज़र रखते हुए उसमें हम आपसे डिस्कस करेंगे कि किस तरीके से ये SocioOn आया, किस तरीके से डिजिटल मार्केटिंग आई, किस तरीके से बीस बाईस चैनल सूफ़ी टीवी से लेके वी पेपर तक के किस तरीके से ये उसके ऊपर हाईलाइट करेंगे और इंशाल्लाह वो करेंगे। तो प्लीज़ देखते रहिएगा हमारा एपिसोड नंबर फोर। शुक्रिया।
बहुत शुक्रिया जी, थैंक यू.
अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन हज़रात, fourth and final episode of three W coffee में आपका खुशामदीद कहते हैं। और हम आज startup टू सक्सेस की जो हमारी एक सीरीज़ थी उसके फाइनल प्रोग्राम पे आ गए। आज के प्रोग्राम में Iqbal Akhtar Hussain साहब से हम ये डिस्कस करेंगे कि उनका वो सफ़र जो कपड़े से शुरू हुआ आज एक डिजिटल वर्ल्ड में दाखिल हो चुका है। डिजिटली बीस बाईस चैनल चलाना, डिजिटली फेसबुक के मुकाबले में एक लोकल सोशल मीडिया चैनल चलाना, आ, सोशल मीडिया वो रख, रखना अपना एक, उसके बाद एक बड़ा अजीब व गरीब और अनोखा सिस्टम इंट्रोड्यूस कराया इन्होंने, जब इन्होंने शुरू में इनकम ऑन कराई थी। इनकम ऑन एक बड़ा इंटरेस्टिंग कॉन्सेप्ट था जिसमें जब भी कोई बंदा किसी चीज़ को लाइक करता था, शेयर करता था, सब्सक्राइब करता था, तो उसको उसका रिवॉर्ड दिया जाता था। हमारे सोशल मीडिया पे जो लोग आते थे उनको एक इनकम अपॉर्चुनिटी मिलती थी और इस सिलसिले में कई करोड़ रुपए डिस्ट्रीब्यूट हो चुके हैं अमंग दी सब्सक्राइबर्स। जो हमारे SocioOn, जो इनकम ऑन था वो SocioOn चैनल में कन्वर्ट हो गया। और SocioOn Pakistan का वाहिद एक सोशल मीडिया हाउस है जो बिल्कुल फेसबुक की टक्कर पे आया है। फ़र्क ये है कि जहाँ पे फेसबुक बायस होता था, वेस्ट की तरफ बायस होता था, रिलीजियस इंटॉलरेंस शो करता था, हमारे यहाँ बिल्कुल ओपन है और हम इस्लामिक मेथड्स के ऊपर काम करते हैं, जिसमें जो भी हमारे वेस्ट का हमारे ऊपर एक यलगार होती है उसको हम लोग डिफ्लेक्ट करते हैं। तो लोगों ने अल्हम्दुलिल्लाह इसको पैट्रोनाइज़ किया, इसको वो किया। तो इकबाल साहब, Welcome back.
जी थैंक यू सर।
ये डिजिटल वर्ल्ड में ठीक है, मैंने बहुत अच्छी बात है कि आपने एक बड़ा प्यारा सा एक मोबाइल ख़रीद लिया जो बड़ा प्यारा सा था, डिजिटल था, बट इसका मतलब फ़ोन को इस्तेमाल करते, खुशी से बातें बातें करते, एक दो वीडियो देखते, इसमें कूदने का क्या सिलसिला था ये तो बताइए।
अच्छा अंकल, हुआ ये कि जब 2011-12 में ना ये दोबारा जब खाके नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के शुरू हुए
हम्म, जो अभी फिर हो रहे हैं,
और यूट्यूब के ऊपर प्रेशर डाला गया, वीडियो बनी और बहुत कुछ, जो अभी फिर फिर सिलसिला स्टार्ट हुआ हुआ है। तो उस वक्त मैंने एक वीडियो बनाई थी और मैंने कहा था मैं सोशल मीडिया बनाऊंगा। तो 2011 में मैंने स्टार्ट किया, 10 में ही स्टार्ट कर लिया था, लेकिन मैं वर्किंग कर रहा था कि मैं एक सॉफ्टवेयर बनाऊं जिसमें business के लिए मैं सोच रहा था, लेकिन वो कन्वर्ट हुआ फिर सोशल मीडिया पे कि सोशलाइजिंग के साथ साथ अपना business करें आप।
आहिस्ता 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 आहिस्ता।
तो उसके लिए मैंने बड़ी तगोदो की, बड़ी मेहनत की, यूके गया, अमेरिका से टीमें मंगवाई, बांग्लादेश से मंगवाई, फिर यहाँ के कुछ सॉफ्टवेयर हाउस में काम करवाता रहा। दो तीन साल मुझे लगे, लेकिन कामयाबी ना मिली, क्योंकि फेसबुक की टक्कर का सॉफ्टवेयर बनाना कोई आसान काम नहीं था और फिर मैं जानता नहीं था आईटी को। तो फिर मैंने यहाँ की टीम हायर की, चाइना में मैं लिखता था, फेसबुक को सीखा, ट्विटर सीखा, इवन मैं तो कंप्यूटर बड़े 2010 में या 8-9 में मैं शुरू हुआ, तो क्योंकि business की रिक्वायरमेंट थी, ईमेल और ऐसी चीज़ें, तो सीखता चला गया और बड़ी जल्दी सीखा मैंने, क्योंकि मैं, मैंने चाइना में फैक्ट्री लगाई गेट टेक्नोलॉजी की, तो वहाँ मेरे पास टाइम होता था, तो उस टाइम के साथ साथ मैं फेसबुक वहाँ चलती नहीं है, वीपीएन के थ्रू मैं करता था और मैं सीखता गया और लिखता गया कि मुझे करना क्या है। तो ये मैंने कॉन्सेप्ट दिया कि आप सोशलाइजिंग के साथ साथ अर्निंग भी करें। तो उसमें मैंने ये कहा कि आप जो जैसे फेसबुक में आप अपनी पोस्ट को प्रमोट करते हैं तो वो लोगों के सामने खुद ही दिखा देता है और पैसे खुद ले लेता है। तो मैंने ये सोचा कि वही पैसे खुद लेने की बजाय अगर वो यूज़र को दे दे तो यूज़र उस पोस्ट को आगे शेयर करे दूसरे सोशल मीडिया पे, तो उसे पैसा दिया जाए। तो ये काम हमने किया। और
मैंने सुना था कि इसमें एक जो यूज़र है वो तकरीबन आराम से घर बैठे, लड़की हो या लड़का हो, पचास से सौ डॉलर महीने का आराम से कमा लेता था। Is it true?
हाँ बिल्कुल बिल्कुल, सौ डॉलर पचास डॉलर कमा लेता है।
मैं आठ से आठ हज़ार पंद्रह हज़ार आज के रेटों के हिसाब से
हाँ, बहुत सारी लड़कियां हैं, औरतें हैं जो बेचारी हालांकि अनपढ़ हैं, लेकिन उन्होंने पोस्ट शेयर करनी होती है जिसके उसे पैसे मिलते हैं।
अपने दोस्तों को शेयर करती जाए, पैसे कमाती जाए।
हाँ, जो भी हमारा स्पॉन्सर पोस्ट लगाता है तो हम कहते हैं कि अगर आपने स्पॉन्सर अकाउंट लेना है तो 25 डॉलर से आप 25 पोस्टें ख़रीद लें और वो हमारे यूज़र को दे दें, तो यूज़र उसको शेयर करेगा और वो 25 डॉलर यूज़र को दे दिए जाते हैं। तो इस तरह हम हमारे पास पहले स्पॉन्सर नहीं थे, लेकिन वो मैंने कोई चार पाँच करोड़ पे अपनी जेब से दिया यूज़र को, तो अब जाके कोई थोड़ा बहुत वो सिलसिला जो है वो सीधा होना।
कंफर्ट लेवल सेट हो गया।
हाँ, तो ये काम किया।
हाँ,
उसके साथ मैंने इसमें business दिया, ब्लॉगिंग दी लोगों को कि आओ आप फ्री में अपना ब्लॉग बनाओ और यहाँ से आप पोस्टें अपनी एक वेबसाइट खड़ी कर लो।
ये डिजिटल एडवर्टाइज,
इसमें प्रॉपर्टी है, इसमें जॉब है SocioOn में, इसमें बहुत कुछ है।
अच्छा,
यानी मैं ये दस साल
इसमें यूट्यूब चैनल्स भी बनाए क्या कुछ तुमने?
जी सोशियो ट्यूब के नाम से अंदर ही इसके आप चैनल भी बना सकते हैं।
अच्छा,
इसमें सब कुछ है, यानी Opinion ऑन है, पॉलिटिकल ऑन है, पॉलिटिकल का पूरा सिस्टम है, लीगल ऑन है, पूरा सिस्टम बनाया मैंने दस सालों में।
लीगल ऑन, फूड ऑन है, फूड में भी सिखा रहे हैं।
हाँ बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल।
अच्छा, तो उसमें ये आ, ये जो चैनल्स हैं, ये तकरीबन आपने कितने चैनल्स बनाए हैं जो आप आहिस्ता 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 करके इंट्रोड्यूस करते चले जाए?
अभी तक 25 चैनल हैं जो जो मैस कॉम के बच्चे पढ़ के अभी आते हैं, तो मैं हम भाकर उसको लीड करता है। तो 25 चैनल हैं जो सक्सेसफुली चला रहे हैं और हम यहाँ पे सिखाते भी हैं कि डिजिटली आप अपने आप को कैसे, डिजिटल यू के नाम से हमारा प्रोग्राम है, तो वहाँ पे हम चैनल बना के उनको एडिटिंग सिखाते हैं, ये सारी चीज़ें, और साथ में उनका चैनल भी खड़ा कर देते हैं।
वेरी गुड।
तो अभी 25 चैनल हैं, लेकिन अगले हमारे कुछ छः महीने का टारगेट है, इसको 100 पूरा करना है।
हाँ,
और 100 चैनल से यानी अगर एक हज़ार डॉलर भी महीने का वो कमाएगा तो हम उसकी हेल्प करते हैं कि उसे मोनेटाइज कैसे करना है, सब्सक्राइबर कैसे लेके देने हैं। चूँकि SocioOn के चार मिलियन यूज़र हैं।
अरे मुझे तो ये पता चला था कि एक मशहूर एंकर जो हैं टेलीविज़न के, दस से लेके पचास लाख रुपए महीना कमाते हैं।
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल, हमारे बच्चों को डिजिटली आना पड़ेगा। डिजिटली वो अपने अपने काम को ही फिल्म कर लें और वो बहुत पैसा, बड़ा रेवेन्यू आ सकता है Pakistan में।
चलो दस लाख ना कमाए, पाँच तो कमा सकते हैं ना। हाँ,
और डिजिटली अगर हम फॉलो नहीं करेंगे तो ये एक ऐसा सेगमेंट है कि जो आपका फेसबुक और गूगल पे क्रेडिट कार्ड लगे हुए हैं और मंथली जो आपका पैसा ड्रेन होके बाहर जा रहा है, अगर आप वही हमारे बच्चे जितने भी हैं जो जो काम करते हैं उसको फिल्म करके अपना एक चैनल बना लें तो वो आहिस्ता आहिस्ता उनका एक रेवेन्यू खड़ा हो जाएगा और ये रेवेन्यू billions डॉलर में जाएगा अगर गवर्नमेंट इसके ऊपर तवज्जो दे दे।
तो पीछे रह जाएंगे।
देखें अमेज़ोन को आने दें, पेपाल को किसी तरीके से ले आएँ, हमारे पास सिर्फ पेमेंट मेथड का प्रॉब्लम है, लेकिन फिर भी डिजिटली अगर यूट्यूब से ही शुरू हो जाए बच्चा और सीखे अपनी वीडियो, इस मोबाइल में हर चीज़ मौजूद है और करके तो वो शुरू हो जाए, तो हमारे मुल्क में इतना पैसा ये डिजिटली आ सकता है। अपने ब्लॉग बनाएं, चलें उसको भी करें और साथ में अपने छोटी छोटी ब्लॉग वेबसाइट बनाएं जिसमें अपने काम को।
तो इकबाल साहब, माजरत के साथ कहना ये है कि 22 करोड़ की आबादी Pakistan की है, आप इसकी आधी निकाल दीजिए, 10 करोड़ बंदे जो एक डॉलर भी दिन का
नहीं दस करोड़ छोड़े आप, एक लाख बंदा, सिर्फ एक लाख बंदा एक डॉलर डेली कमाए ना, तो मुझे बताएं आप, एक लाख डॉलर आता है महीने का, तीस लाख डॉलर आता है इस मुल्क में।
इस मुल्क में
लेकिन अफसोस से ये कहना पड़ता है कि आईटी को समझते तो हैं नहीं। मुझे पता है सोशल मीडिया कैसे बनाया, अब हम किसी को देते हैं तो वो डाटा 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 का वो कर देते हैं, उसे पता नहीं है कि मैंने हाथ में तो एंड्रॉयड पकड़ा हुआ और आईओएस पकड़ा हुआ और डाटे का बात कर रहा हूँ कि जब आपने एंड्रॉयड यूज़ करना शुरू कर दिया तो कहाँ रहा आपका डाटा भाई?
रोना रोता रहते हैं हम, वो तो बाहर रह गया,
वो तो ले गए आपका। एक ऐप आएगी, आपने डाउनलोड की, आपका सारा कुछ ले।
सारा डेटा चला गया।
तो आपको वैसा ही काम करना है जैसे चाइना ने किया, जैसे रशिया ने किया। Pakistan में देखें फिफ्थ जनरेशन वॉर है, उस वार को आप समझें, आपको वैसा ही काम करना है। अपना सोशल मीडिया वो सारा कुछ आपसे लेके जा चुके हैं, अब आपको उनका लाना है। आप कैसे लाओगे जब आपके पास ऐसा मीडियम ही नहीं है? देखें आपका कोई ऐप स्टोर नहीं है Pakistan का। मैं तो चाहता हूँ अपना ऐप स्टोर होना चाहिए आपका, ठीक है? बनाएं ऐप स्टोर, क्यों नहीं बना रहे? चाइना बना रहा है, आप क्यों नहीं बना रहे? ऐप स्टोर बनाएं, अपना सोशल मीडिया जो है उसको सपोर्ट करें, वहाँ पे आएँ। देखें पोस्ट फेसबुक पे लगानी है, पोस्ट ही इधर भी लगानी है, सेम है।
बिल्कुल,
लेकिन आपके अदारे जब जाके ट्वीट करेंगे ट्विटर पे तो फिर आप मुझे बता दें कि हम कहाँ जाएंगे।
तो फिर ख़त्म हो गई बात, तो फिर हम कहाँ जाएंगे?
एक आप ट्वीट करें, आप अपने अकाउंट रखें, हम ये नहीं कह रहे, हम हम कह रहे हैं कि यहाँ पे आप पूरा अपना आर्टिकल लिखें, इसका लिंक जाके ट्विटर पे लगाएं कि ट्रैफिक आपके पास आए, कमाई आपके पास आए, ना का बाहर जाए।
ये भी करें ना कि किसी और के पास है। बिल्कुल सही है।
तो ये मैंने सोचा दस साल पहले अंकल, मैंने इसे स्टार्ट किया, हिम्मत की, लगा रहा और 2015 में, 14 में, मैं 15 में मैंने इसे लाइव रख दिया था और पहले साल मेरे पास मिलियन यूज़र थे, दूसरे साल इस तरह हर साल मैं मिलियन यूज़र कर रहा हूँ और उसको चला रहा हूँ, कैरी कर रहा हूँ। आपको पता है कि सोशल मीडिया जो है उसे चलाना कितना मुश्किल है।
एक अकेले आदमी का काम नहीं है, ये पूरी स्टेट का काम है। स्टेट साथ आती है, लेकिन यहाँ पे तो स्टेट को पता ही नहीं है यार, हम कितनी ब्रीफिंगें दे
यहाँ पे जी ब्यूरोक्रेट्स बैठे हुए हैं जिनको कंप्यूटर नहीं चलाना आता, मोबाइल नहीं चलाना,
हम कितनी ब्रीफिंगें दे चुके हैं भाई, इस काम को कर लें, हम सीख चुके हैं। हमने देखे इमेज प्रोसेसिंग पे काम किया, हमने वीडियो प्रोसेसिंग पे काम कर लिया, हमने वो सारे काम कर लिए जो फेसबुक ने किए हुए हैं। मुझे आप बताएं, अब सिर्फ इसे चलाना है। अगर आज मैं इसे ओपन करता हूँ, मैंने तो महदूद किया हुआ है कि हंड्रेड यूज़र से ज़्यादा यूज़र नहीं रोज़ का आ सकता हमारे पास, महीने का तीन हज़ार यूज़र आ जाए, क्योंकि अब मैं कितना संभालूँ, मुझे पिछले यूज़र को लेके भी साथ चलना है। लेकिन अगर स्टेट साथ आ जाती है तो सर ये आपके बाईस करोड़ अवाम है, इसमें से अगर पाँच करोड़ भी आ जाए हमारे पास तो आपका नैरेटिव है यार, ये आपका अपना मुल्क का आवाज़ है, फिर आप कंट्रोल कर सकते हो, ठीक है, कोई आपको गालियाँ नहीं निकालेगा जो शाम को शुरू हो जाते हैं फेसबुक पे।
पॉइंट ऑफ व्यू।
आपका नैरेटिव इधर से निकलेगा, आप बात को समझें। मैंने ये बड़ी मेहनत करके रात दिन लग के इसको बनाया और आपके सामने पूरी टीम को चला रहा हूँ, हर महीने सैलरियाँ देता हूँ, सर्वर मैनेजमेंट करता हूँ, सब कुछ अपनी जेब से कर रहा हूँ, किसी को कोई होश नहीं है।
वो किसी ने
तो ये है, इधर से कमाती है मेरी दूसरी कंपनियां और इधर लगा देती हैं।
वो किसी ने कहा था ना कि एक वक्त आएगा कि Pakistan की हाँ में हाँ होगी दुनिया में और Pakistan की ना में ना होगी। इतना Pakistan का मुकाम आ जाएगा।
इंशाल्लाह।
लेकिन ये मुकाम हर हर फील्ड में आना चाहिए, डिफेंस में आना चाहिए, प्रोग्रेस
देखें देखें, जब तक मैंने एक नाम लिया दिया डिजिटल यू, अपने आप को डिजिटल करो, डिजिटल का दौर है। आप फिफ्थ जनरेशन वॉर में चले गए हुए हैं, आपको रेवेन्यू भी डिजिटल से लाना है, आपको अपने कामों को भी डिजिटल पे लाना है, आपको अपने जितने भी आपके प्रोग्राम है उसको डिजिटल पे लाना है।
अवेयरनेस
वो जाके छोटे छोटे जाके ब्रीफिंग देते हैं, ऐपें खड़ी करके, वो बाद में ऐपें किधर गई यार, इस आपके सामने है, उसको प्रॉपर फॉलो ही नहीं किया जाता। यहाँ पे तो आपके टाइगर फोर्स बनाने के ऊपर ही सिर्फ तवज्जो है, उसको पता नहीं है कि इस टाइगर फोर्स से आप काम कितना ले सकते हैं सोशलाइजिंग करवा के, ठीक है। आप अपने मुल्क का नैरेटिव, अगर आपके पास कोई ऐसा प्लेटफार्म हो, ठीक है, लोग वहाँ से आए, हम जाते हैं ना फेसबुक पे, वहाँ से लेते हैं कंटेंट, तो जब हमारे पास होगा तो वो भी आएंगे हमारे पास, हमारा हमारा कंटेंट पढ़ने।
बिल्कुल आएंगे।
आज आप वानी की, बुरहान वानी की आप पोस्ट लगा के मुझे दिखा देना फेसबुक पे, आप कोई भी कश्मीर के मतलब यूट्यूब पे वीडियो बनाए ना, मुझे बताएं आपका चैनल बंद हो जाएगा। तो यार आपके अपने मुल्क का, आपका प्राइम मिनिस्टर रोज़ कश्मीर के लिए ट्वीट कर रहा होता है, मुझे आप बताएं यार, आपके पास इतने बच्चे हैं, ठीक है, जो डिजिटली सोशल मीडिया पे टाइम ज़ाया कर रहे हैं, फेसबुक पे टाइम ज़ाया कर रहे हैं, टिकटॉक पे टाइम ज़ाया कर रहे हैं, आप उन्हें ऐसा कोई काम दें कि जिससे आपके मुल्क मुल्क का नैरेटिव भी और आपका अच्छा चेहरा लोगों के सामने दूसरी दुनिया तक पहुंचाएं हम।
टिकटॉक पे वक्त ज़ाया करें, सामने आए,
तो ये काम तो दूर नहीं है अंकल। आप देखें वही जो बात अभी कर रहे थे कि आप एक दिन आएगा तो कि आप ये होंगे तो वो कैसे होंगे। आपको फॉलो करना पड़ेगा, आपको टेक्नोलॉजी को अडॉप्ट करना पड़ेगा। आपने टेक्नोलॉजी को अडॉप्ट किया तो आज आप थोड़े से सुरखरू हैं।
आगे बढ़े, दो कदम आगे बढ़े।
हाँ, और और अगर आप इसी तरह लगे रहे और आपने आप यही सोचते रहे कि हम टिकटॉक पे पाबंदी लगाएंगे, हम फेसबुक पे लगाएंगे, आपने कभी ये नहीं सोचा कि यार उसकी जगह कुछ अपना ले आओ यार।
हाँ बिल्कुल सही है कि उसकी जगह क्या रखेंगे। हाँ ले आओ।
हैं, एक बंदे ने काम किया है, मैं कहता हूँ यार मुझे कुछ नहीं चाहिए, आज वो मैनेजमेंट तो कर लो, कैसे करना है, क्या करना है।
हाँ
तो ये तो सर बड़ी
तो ये Ministry of Science and Technology के अंडर आती है ये ये, ये सारा जो ये जो डिजिटल यू का प्रोग्राम है ये क्या?
देखें जी, हम मिनिस्ट्री ऑफ इंफॉर्मेशन को भी दे चुके हैं, इंफॉर्मेशन के अंडर आएगी, उसको ब्रीफ कर चुके हैं।
ओके।
बहुत सारी जगह हम पार्लियामेंट में जाके लोगों को ब्रीफ कर चुके हैं, उनको पता भी है, आए भी हैं हमारे पास। लेकिन यहाँ पे सिस्टम ऐसे नहीं होता अंकल, जैसे चाइना में, जैसे दूसरे मुल्कों में होता है। एक प्राइवेट बंदा खड़ा होता है, प्राइवेट बंदे ने क्यूकू बनाया, आज पूरा चाइना क्यूकू के ऊपर काम कर रहा है और हाँ जी, उसकी दुनिया उसके पीछे है।
अली बाबा डॉट कॉम बनाया जैक मा ने, दुनिया उसके पीछे है,
We chat बनाया, आज we chat पूरी दुनिया में जा रहा है। आप मुझे बताएं, फेसबुक बनाया, फेसबुक क्या ऐसे चल रहा है? स्टेट है पीछे भाई पूरी, ठीक है।
सपोर्ट है, स्टेट सपोर्ट है,
तो आपके पीछे अगर स्टेट की सपोर्ट नहीं होगी तो हम भी लगे रहेंगे। हम पाँच साल छः साल से तो लगे हुए हैं, हम कर रहे हैं जितना हमारे पास। लेकिन मैं ये कहता हूँ कि जितना आपकी ड्यूटी है आप अपना काम कर दो, ठीक है।
बस
हमारी जितनी ड्यूटी है ना, हम अपना काम भरपूर तरीके से इस मुल्क के लिए कर रहे हैं। क्योंकि देखें सक्सेस हो गए, अल्लाह ताला ने सब कुछ दे दिया, अब हम कमाते हैं, हम इधर लगाते हैं, ठीक है। इसमें कमाई नहीं है अंकल, इसमें तो ये है कि मैं, मेरा एक विजन है। ये देखें अभी फिर क्या हुआ आपके सामने फ्रांस में, ठीक है, कि आपका कोई ना कोई मीडियम तो ऐसा होना चाहिए जिससे आप जवाब दे सकें, जवाब दे सकें, हैं।
जो रेजिस्ट कर सके ऑनस्लॉट को। जी हाँ, उनकी अलगार को।
आगे तो अल्लाह ताला को पता है कि आगे क्या होना है, मुझे नहीं पता, लेकिन मैंने अपना फ़र्ज़ पूरा कर दिया और मैंने अपना सब कुछ लगा दिया अंकल इसके ऊपर। दस साल भी लगाए, अपने पैसे भी लगाए और हर महीने लगा रहा हूँ। आपके सामने कोई पचास लोग काम कर रहे हैं और पचास लोग लोगों को पालना कोई आसान काम है आईटी के लोगों को? तो ये है।
तो ख़वातीन हज़रात, ये आपने Iqbal Akhtar Hussain साहब का सफ़र जो उन्होंने एक शुरू किया था और आज वो डिजिटल वर्ल्ड में आके इस वक्त भी गुजार रहे हैं। आपने देखा, I hope इससे आप इंस्पायर हुए हों, आपको उम्मीद बढ़ी हो, आपको इत्मीनान हुआ हो कि हमने Pakistan में इन्होंने क्या क्या अपनी खिदमात अंजाम दी हैं। तो आ, आपका शुक्रिया कि आपने ये हमारी सीरीज़ देखी और हम उम्मीद करते हैं कि आप हमारे चैनल्स को अप्रिशिएट करेंगे और उनको प्रमोट करेंगे ताकि ये आने वाली जनरेशन जो है उससे मुस्तफ़ीज़ हो सके और Pakistan दिन दूनी रात चौगनी तरक्की करे। Thank you Iqbal साहब, बड़ी बड़ी शुक्रिया आपका, बहुत बहुत शुक्रिया आपका, बहुत बहुत शुक्रिया।
Thank you जी, बहुत शुक्रिया आपका, बहुत मेहरबानी, बहुत मज़ा आया। Thank you जी।
ये वीडियो SocioOn के तआवुन से पेश की गई है। SocioOn Pakistan का नेशनल सोशल मीडिया नेटवर्क है। अपना अकाउंट बनाने के लिए SocioOn डॉट कॉम पर जाएं या गूगल प्ले स्टोर और एप्पल ऐप स्टोर से SocioOn ऐप डाउनलोड करें और Pakistan का अपना सोशल मीडिया इस्तेमाल करें।